नमस्कार साथियों, मैं राहुल शर्मा आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Rojgar with Ankit पर। दोस्तों सभी को नमस्कार है, गुड मॉर्निंग, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। अजय बेटा एक अंतिम बार आपका बिल्कुल आपके सामने रेडी है, तैयार है, है ना। तो आपके लिए लाइव मॉक टेस्ट बिल्कुल रेडी है, बहुत ही शानदार तरीके से। ये समझ लीजिए बिल्कुल आप एग्जाम में बैठे हो और बहुत अच्छा खासा आपने तैयारी की है और उस तैयारी को चेक करने के लिए ही आपका लाइव मॉक टेस्ट आपके सामने है। तो जबरदस्त अंदाज में सभी लोग फटाफट से क्लास को लाइक और शेयर कर देंगे दोस्तों। तो बिना समय गवाए, बिना समय गवाए, क्योंकि लाइव मॉक टेस्ट है और आप लोग बिल्कुल ऐसे समझो जैसे आप एग्जाम में बैठे हो और आपको क्वेश्चन देखने हैं और सॉल्व करने हैं, ठीक है। अपना स्कोर चेक करना कि आपका स्कोर कितना रहता है, ठीक है। सभी को नमस्कार है भैया, सभी को नमस्कार। सबसे पहले माँ सरस्वती जी को प्रणाम करते हैं, जय माँ सरस्वती, और आगे बढ़ते हैं अपने क्वेश्चनों की तरफ। सबसे पहला क्वेश्चन बेटा, आपको रीजनिंग के 20 क्वेश्चन, हिंदी के 20 क्वेश्चन और वही पैटर्न हमने रखा है कि जैसा आप लोग एग्जाम में करोगे, है ना। रीजनिंग को सबसे पहले, उसके बाद हिंदी, फिर जीएस, फिर लास्ट में मैथ, ठीक है ना। चलो सबसे पहले आप देखोगे, सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है। 10 से 15 सेकंड हर क्वेश्चन के लिए दूंगा और उसके तुरंत बाद उसका सॉल्यूशन होगा। तो स्पीड में सभी लोग आंसर बताएंगे। सबसे पहले क्वेश्चन का सही जवाब क्या होने वाला है? बहुत शानदार, जैसा कि मैं देख पा रहा हूं बिल्कुल बिल्कुल जबरदस्त तरीके से आप लोग आंसर दे रहे हो। बहुत शानदार, बहुत शानदार। 15, 28, 54, 106, 210 आगे क्या नंबर आने वाला है? तो सबसे पहले आप क्या देखोगे भाई, इस 15 से इस 28 पर जाना है। तो 15 दूनी 30, माइनस का 2 28, 28 से जाओगे 28 दूनी 56, माइनस का 2, चौवन दूनी 108 और माइनस के 2, 106 दूनी 212 और माइनस के 2। तो यहाँ पर भी यही काम आपको करना पड़ेगा। तो यही काम कर दो भैया, 210 का दुगना करोगे 420 और 420 में से 2 घटा दोगे तो आपका आंसर बिल्कुल शानदार तरीके से आता हुआ। बहुत गजब दोस्तों, बहुत गजब। तो पहला क्वेश्चन सबका राइट होता हुआ, मजा आ गया। दूसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन आपके सामने है। दूसरा क्वेश्चन आपके सामने है और आपको दिए गए शब्दों को बेटा अर्थपूर्ण क्रम में आपको लगाना है इनको, है ना। एक तर्क, तर्कपूर्ण यानी कि जो आपको वृक्ष का जो प्रारूप दिया गया है कि सबसे पहले क्या आएगा, वृक्ष के उत्पन्न होने की स्थिति को दर्शाया गया है, पैदा होने की स्थिति को। तो सबसे पहले कौन सा पांच आपको शब्द दिए गए हैं, तो कौन सा शब्द सबसे पहले आएगा वो आपको बताना है। चलो जी बेटा सुमित सक्सेना, बिल्कुल सभी को बेटा बिल्कुल है ना बेस्ट ऑफ लक है आपके एग्जाम के लिए। आपका एग्जाम 10 तारीख से स्टार्ट है और बिल्कुल शानदार तरीके से आप लोगों ने तैयारी की है।
चलो सबसे पहले बेटा देखो, सबसे पहले क्या आएगा, देखो बीज। आप किसी बीज को यानी कि कोई आपको वृक्ष उगाना है तो उसके लिए बीज लेकर आओगे, जमीन में उसको बो दोगे, है ना। बीज को आपने बोया, बीज के बाद उसमें क्या होगा, भ्रूण पैदा होगा दो नंबर। भ्रूण के बाद क्या होता है, नवांकुर यानी कि उसमें अंकुरण पैदा होगा पांच नंबर। और अंकुरण के बाद क्या होता है, वो वृक्ष यानी कि पौधा, पौधा बन जाता है। और पौधा जब बड़ा हो जाएगा तो वो क्या बन जाएगा, पेड़ बन जाएगा। ऑप्शन कौन सा सही होने वाला है, बयालीस पांच सौ इकतीस, बयालीस पांच सौ इकतीस, option number D, option number D आपका बिल्कुल सही, बहुत शानदार। बयालीस बयालीस पांच सौ इकतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने होगा कथन निष्कर्ष। मैंने बताया था कि कथन निष्कर्ष से आपको एक क्वेश्चन अवश्य मिलेगा एग्जाम में, तो यहां पर भी आपके सामने है। कुछ बैग छोटे हैं, कुछ छोटे बाइक हैं, सभी बाइक खतरनाक हैं। तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं और तीन ही आपको कंक्लूजन दिए गए हैं। चेक करो स्टेटमेंट से आप डायग्राम बनाओगे और डायग्राम बनाने के बाद बताओगे कि इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। भाई जल्दी से बताएंगे सभी लोग, बहुत ही शानदार तरीके से आप लोग डायग्राम क्रिएट करो सबसे पहले। चलो बेटा पोल, पोल की आवश्यकता नहीं है, ऐसी करो ना, ऐसी करो फटाफट से। कुछ बैग छोटे हैं, सम बैग्स आर स्मॉल, कुछ बैग जो हैं, ये रहा बैग का डायग्राम, बैग जो है कुछ छोटे हैं, सम बैग्स आर स्मॉल। और फिर बोला था कुछ, कुछ छोटे बाइक हैं, स्मॉल वाला जो हिस्सा है वो बाइक का है, बाइक का। चलो उसके बाद क्या बोला, सारी बाइक खतरनाक है, ऑल बाइक्स आर डेंजर, सारी की सारी बाइक जो है वो किसके अंदर आ जाएंगी, डेंजर के अंदर। अब निष्कर्ष आपको चेक करना है कौन सा सही है। सभी बैग छोटे हैं, क्या सारे बैग जो है स्मॉल के अंदर आ रहे हैं? नहीं आ रहे, आप कहोगे गलत। सभी छोटे बाइक हैं, क्या सारे छोटे बाइक के अंदर हैं? ऑल स्मॉल आर बाइक, नहीं, गलत। कुछ खतरनाक बाइक हैं, सम डेंजर्स आर बाइक, बेटा कुछ खतरनाक बाइक है, डेंजर का कुछ हिस्सा बाइक का है, ये वाला, ये वाला हिस्सा बाइक का है, तो आप कहोगे only third follow, only third follow आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। बहुत शानदार, बहुत ही बेहतरीन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। यहां आपको स्टार की स्थान पर आपको मैथमेटिकल साइन रखने हैं और आपको चेक करना है किस ऑप्शन को रखने से आपकी इक्वेशन जो है वो सेटिस्फाई होने वाली है, किस ऑप्शन को रखने से। फटाफट से बताएंगे सभी लोग। ये, ये इस प्रकार का क्वेश्चन मैंने आपको बताया था बेटा, थोड़ा सा टाइम टेकिंग होता है, थोड़ा सा टाइम टेकिंग होता है, क्योंकि यहाँ अगर कैलकुलेशन अच्छी खासी दे दी जाए तो आपको थोड़ा सा समय लग सकता है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, यहाँ प्लस रखोगे, फिर यहाँ माइनस रखोगे, फिर यहाँ भाग रखोगे और फिर बराबर रखोगे। क्या आप इन दोनों को जोड़कर इसको घटाकर, तो जोड़ दो भैया, आठ और दो दस, सात और दो नौ, तीन और एक चार, आठ दो दस, तीन और एक चार और एक पाँच, इसमें से आप इक्कीस सौ अस्सी को घटा दोगे। घटाने के बाद जीरो एक तीन और दस में से दो गया आठ, यहाँ आप इसको तीस से भाग करोगे, तीस से भाग करोगे तो क्या आप सत्रह सौ छप्पन लेकर आ पाओगे? आठ चार बारह तीन पंद्रह और एक सोलह, ये तीन से कटने वाला नहीं है, ये तीन से कटने वाला नहीं है, तो कैलकुलेशन को आगे ले जाने की कोई आवश्यकता आपको नहीं है, क्योंकि कैलकुलेशन तभी पॉसिबल है जब आप तीस का भाग इसमें कर पाओ, तभी तो सत्रह सौ छप्पन आएगा। चलो जी दूसरे ऑप्शन को उठाकर चलते हैं। यहाँ प्लस है, यहाँ प्लस है और यहाँ पर भी प्लस है, फिर यहाँ पर भाग है। अब तीनों को एक साथ जोड़ना है तो आठ दो दस और जीरो ये आपका ये आ गया, फिर दो और सात नौ और आठ सत्रह और एक अट्ठारह हासिल गया एक, फिर एक और तीन चार और एक पांच और एक छह हो जाएगा, फिर दो दो और आठ दस और दो बारह हासिल गया एक, तीन और एक चार और एक पांच, बावन, छह सौ अस्सी को आप तीस से भाग कर दोगे, इससे इसको काटोगे, तीन से काटोगे, तीन एकम तीन, तीन सत्ते इक्कीस और तीन पंजे पंद्रह और तीन छिंग अट्ठारह, भाई सत्रह सौ छप्पन आ गया। कौन से ऑप्शन की सहायता से? ऑप्शन नंबर बी की सहायता से, है ना, ऑप्शन नंबर बी की सहायता से। बोर्ड मास का नियम क्या कहता है? सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व करना होता है, तो आपने सबसे पहले ब्रैकेट को सॉल्व किया है ना, इसके अंदर जो भी कैलकुलेशन आप उनको सॉल्व करोगे, उसके बाद तीस से यहां भाग करोगे, फिर तीस से मैंने भाग किया, सत्रह सौ छप्पन हमारा आ रहा है, तो यही हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट की तरफ। हाँ, हिडन फिगर आपको ढूंढ कर निकालना है कि कौन सी आंसर फिगर आपको क्वेश्चन फिगर में दिख रही है। ध्यान से देखो, ये मुश्किल से मुश्किल चार या पांच सेकंड का क्वेश्चन होता है। चार ऑप्शंस आपको देखने हैं, जो आपको क्वेश्चन फिगर में मिल जाए वही आपका आंसर होगा। पहचान करो भैया कौन सा ऑप्शन आपका सही जवाब है। बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत ही गजब भाई। मैं ये कह रहा हूं बिल्कुल आप रीजनिंग में बिल्कुल मत घबराना, आराम से रिलैक्स माइंड में बिल्कुल जितना आपसे हो जाए ना शुरुआत में आप वो करके आना, है ना। चाहे आपके सत्रह क्वेश्चन हो जाए, है ना, टाइम ज्यादा देना नहीं है। कभी सोचोगे जी मैं तो सत्रह क्वेश्चन ना पच्चीस मिनट में कर लूंगा, फिर बचा ही क्या। टाइम मैनेजमेंट सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो तो फर्स्ट ऑप्शन को आप ढूंढोगे, क्या फर्स्ट ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर? फर्स्ट ऑप्शन अगर मैं देखता हूं तो ये दोनों स्क्वायर सेम लाइन में है बेटा, सेम लाइन में, तो ये तो नहीं बनने वाला, फर्स्ट वाला तो गलत हो गया। इसको चेक करूंगा, बीचों बीच इसको चेक करोगे, ये छोटा है ये बड़ा, जबकि ये वाला बड़ा था, दूसरा वाला छोटा, गलत हो जाएगा। तीसरे वाले को चेक करूंगा, ये दोनों सेम लाइन में है और ये वाला स्क्वायर बड़ा है, ये वाला छोटा है। देखो यहां पर मिल रहा है बिल्कुल शानदार तरीके से। इस वाले को देख लो, कंपेयर करो, आपका ये यहां पर मिल रहा है बिल्कुल शानदार तरीके से। Option number C, option number C हमारा बिल्कुल सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छह, क्वेश्चन नंबर छह फटाफट से लॉजिक देखो भाई क्वेश्चन में और आंसर बताएंगे सभी लोग। किसी निश्चित कूट भाषा में बिगिन को इस प्रकार लिखा जाता है, एक्यूट को इस प्रकार लिखा जाता है, तो ड्रीम का कोड आपको बताना है। लॉजिक लगाओ कि क्या लॉजिक बन रहा है क्वेश्चन में, वो आपको चेक करना है, वो आपको चेक करना है।
चलो फटाफट से बता दो। बहुत शानदार, बहुत शानदार। लॉजिक ढूंढो भाई, लॉजिक ढूंढो। अरे वाह गजब भाई, बिल्कुल शानदार। देखो पकड़ गए उस बात को जो मैंने आपको सिखाया था, वो आप उस बात को पकड़ चुके हो, बिल्कुल शानदार। आपने देखा बी दो पर होता है, लेकिन यहाँ पच्चीस लिखा हुआ है, तो आपने देखा अपोजिट लिखा हुआ है। ई पांच पर होता है, यहाँ बाईस लिखा हुआ है अपोजिट। जी सात पर यहाँ बीस अपोजिट, आई नौ पर यहाँ अट्ठारह अपोजिट है, एन चौदह और यहाँ तेरह, चौदह और तेरह सत्ताईस। तो आपको करना क्या है, ड्रीम का कोड निकालना था ड्रीम के लिए, डी आर ई ए एम, और इसके लिए आपको अपोजिट लिखने हैं, तो आप क्या पहले रियल लिख लेना है ना, माइंड में आपको याद ही होंगे अच्छे से। तो चार में कितना जोड़ोगे, तेईस जोड़ने पर सत्ताईस हो जाएगा, अट्ठारह में नौ जोड़ने पर सत्ताईस। आपको पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, जहां तेईस जीरो नौ दिख जाए ना वही आपका आंसर होगा, एकमात्र ऑप्शन में दिख रहा है। तो ये आपको टाइम बचाने की कंडीशन आपको आनी चाहिए, है ना। आपने देखा तेईस जीरो नौ एक ही ऑप्शन में, बाकी को पूरा सॉल्व करना ही क्यों है, फिर काम खत्म करो और भागो नेक्स्ट की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, find the odd one out. चार ऑप्शंस आपको दिए जाएंगे, चार में से तीन किसी प्रकार से समान होंगे, एक अलग होगा, उसको आपको ढूंढकर निकालना है, उसको आपको ढूंढकर निकालना है। चेक करो, चार ऑप्शंस आपके सामने है, find the odd one out. चलो बहुत शानदार बेटा, बहुत शानदार। चेक करो, चेक करो फटाफट से क्या लॉजिक लगने वाला है, जल्दी से बताएंगे सभी लोग। याद नहीं है सर, बेटा याद तो करने पड़ेंगे, और कै, कैसे याद करोगे, जब पेपर हो जाएगा तब याद करोगे। मैंने शुरुआत से आपको सारी चीजें याद कराई थी। बेटा जे कितने पर होता है फटाफट से बताओ। जे दस पर होता है, क्यू सत्रह पर होता है, एम तेरह पर, दिख गया होगा लॉजिक। जी सात पर, टी बीस पर, माइंड में चलते हैं लॉजिक तो माइंड में। एल बारह पर होता है, ओ पंद्रह पर, और यहाँ ओ पंद्रह पर लिखा हुआ है। एफ आपका छह पर है, वी आपका बाईस पर है, आई आपका नौ पर है। तो ध्यान से देखो भैया, दस और सत्रह सत्ताईस अपोजिट हैं, बीस और सात सत्ताईस अपोजिट हैं, पंद्रह और बारह सत्ताईस अपोजिट हैं। क्या यहां पर अपोजिट लिखे हुए हैं, मुझे ये बताओ फटाफट से, फटाफट से बताओ, क्या यहां पर अपोजिट लिखे हुए हैं? नहीं। दस तीन तेरह, सात तीन दस, बारह तीन पंद्रह, छह और तीन नौ, बाकी तो ठीक था, लेकिन यहां अपोजिट नहीं है भाई। छह का अपोजिट छह और इक्कीस सत्ताईस होते हैं, तो यहां यू होना चाहिए था, लेकिन यहां ऐसा नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा अलग होगा।
डी अलग होगा, बहुत ही सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ, सिटिंग अरेंजमेंट। ऐसे क्वेश्चनों के लिए मैंने आपको बोला था बेटा, अगर आपके एग्जाम में आपको लगे कि ये टाइम टेकिंग क्वेश्चन है तो स्किप कर देना, सबसे लास्ट में करना जब आपके पास समय हो। मैंने बताया था आप सत्रह अट्ठारह क्वेश्चन कर लोगे रीजनिंग में, आपने दो या तीन क्वेश्चन आपने छोड़ दिए बाद के लिए, है ना। समय ज्यादा खर्च मत कर देना, कभी इस तरह के क्वेश्चन पर आप फंस जाओ और फिर समय आपका ज्यादा चले जाए, ठीक है ना। ध्यान रखना, इस बात को याद रखना। टाइम टेकिंग क्वेश्चन अगर आपको कोई लगे, है ना, कि भाई ये हमारा समय खा सकता है, तो आप उसको स्किप कर देना। चलो जी, बहुत शानदार। सूरज आर्या, चलो जी आंसर बताओ बेटा, आंसर बताओ। इतने सारे गुस्से की इमोजी बना के भेज रहे हो कि नाम नहीं लिया, बताओ हद है। एक सीधी पंक्ति में उत्तर की तरफ मुख करके बैठे हैं, कितने लोग हैं? सात व्यक्ति हैं बेटा, सात। तो मैंने करने का तरीका भी बताया था, आप सात व्यक्ति इस तरीके से बना लेना, एक दो तीन चार पांच छह और सात, कुछ इस तरीके से, ठीक है। और जैसे जैसे क्वेश्चन में बोला जाए ना, आप उसी लाइनों को पकड़ते हुए चले जाओ और क्वेश्चन का आंसर आता चला जाएगा। यहां से सबसे पहले क्वेश्चन स्टार्ट होता है, यहां से आपने देखा केवल दो व्यक्ति पी के राइट हैं, आप जानते हो उधर वाला लेफ्ट है उधर वाला राइट है। केवल दो व्यक्ति पी के दाएं बैठे हैं, पी के दाएं दो व्यक्ति बैठे हैं तो पी यहां बैठा होगा, इसके राइट में दो व्यक्ति हैं। आगे देखो आर और पी, आर पी के बाएं दूसरे स्थान पर है, आर जो है पी के बाएं दूसरे स्थान पर, पहला दूसरा, तो आर को आप यहां बिठा दोगे। यू और आर, यू और आर टी के निकटतम पड़ोसी हैं, यू और आर टी के निकटतम पड़ोसी, टी के निकटतम पड़ोसी कौन है? यू और आर, यानी कि यू और आर दोनों टी के अगल बगल में बैठे हुए हैं। आगे चलो, क्यों टी के दाएं से दूसरे स्थान पर है, टी का दायां पहला दूसरा, क्यों यहां पर आ जाएगा। आगे चलो, वी किसी भी अंतिम सीट पर नहीं बैठा, इसका ध्यान रखना, अंतिम सीट पर नहीं बैठा है, नहीं कभी अंतिम सीट पर बैठा दो। तो उसने बोला था वी किसी अंतिम सीट पर नहीं बैठा है, एक बंदा बचा हुआ है उसको और रख लो, P Q R S, S बचा हुआ है, एस को मैं यहां पर रख दूंगा। पूछा क्या गया है, आर के राइट में कितने व्यक्ति हैं, आर के राइट हैंड पर भैया, आर के राइट हैंड पर एक दो तीन चार, चार व्यक्ति बैठे हुए हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट होगा, एकदम शानदार। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने रिपीटेड सीरीज, मैंने बताया था बेटा रिपीटेड सीरीज से पूरी पूरी संभावना रहेगी एग्जाम में क्वेश्चन आने की, और इसको करने का तरीका भी बताया था, नंबर ऑफ लेटर को काउंट करना, नंबर ऑफ लेटर को बेटा बिल्कुल यही लेवल रहेगा एग्जाम का और उससे डाउन ही रहेगा, ऊपर नहीं जाने वाला बिल्कुल भी, ध्यान रख लेना। अगर यहां आप 20 में से 20 करके आ रहे हो तो एग्जाम में भी 20 में से 20 ही आपके होंगे, घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है बिल्कुल भी।
चेक करो, दो और एक तीन, दो पांच, दो सात, दो नौ और तीन बारह, दो चौदह और दो सोलह, सोलह और चार बीस। टोटल लेटर जो है यहां पर बीस है। तो पेयर कितने कितने के अपनी सहूलियत के अनुसार आपको देखना होगा। अगर चार के बनाते हो तो यहां पी है, इधर आर है, तो गड़बड़ हो रही है थोड़ी सी, तो आप क्या करोगे, पहले पांच के बनाने की कोशिश करोगे, पांच पांच के पेयर इस प्रकार से आप बना दो, पांच पांच के, दो दो चार और एक पांच। फिर देखो पी आ गया ना यहां पर, तो बात बिल्कुल ठीक है, दो दो चार और एक पांच। तो सबका पहला आपने देखा उधर पी दिया है, इधर पी दिया है, तो सब पर पी रख दो, सबके पहले पर, सबके फर्स्ट वाले पर क्या रखोगे, पी रखोगे। चेक करो, बहुत शानदार आदर्श यादव आपने आंसर बिल्कुल सही दिया है। दूसरा आई है, दूसरा आई, दूसरा आई, तो यहां भी दूसरे पर आई रखोगे, P I A V, P I A V R बन गया, एक सीरीज कंप्लीट है, तो इसके अकॉर्डिंग सारे के सारे आपके भर जाएंगे खालिस्तान। P I A V R, P I A V R, P I A V और R, P I A V R, खाली स्थान पर जो भी आपके लेटर्स आए हुए हैं उनको उठा लो। A P I R, A P I R यहां भी है, बाकी किसी में नहीं है, बाकी किसी में नहीं है। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट होगा, फर्स्ट वाला ऑप्शन बिल्कुल शानदार है। चलो बढ़ते हैं आगे की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। एक व्यक्ति की तस्वीर को देखते हुए आसना ने कहा वह मेरी बहन की बेटी के नाना का भाई है। तस्वीर में बिगर पेन चलाए भी क्वेश्चन का आंसर दिया जा सकता है। एक व्यक्ति की तस्वीर को देखते हुए आसना ने कहा वह मेरी बहन की बेटी के नाना। भाई ध्यान से सुनना, क्या बनेगा लॉजिक, अरे तुरंत आंसर आएगा भाई, तुरंत। मेरी बहन की बेटी के नाना का भाई, देखो मेरी कोई बहन, बहन की बेटी के नाना मेरे पिता होंगे, कौन होंगे, मेरे पिता, ठीक है। तो बहन की बेटी के नाना का भाई है, यानी कि मेरे पिता का भाई कौन होने वाला है, मेरे पिता का भाई कौन होने वाला है, फटाफट से बता दो भैया। चाचा, बहुत शानदार, चाचा या ताऊ कुछ भी हो सकता है। उसने बोला था आसना ने, आसना ने बोला था मेरी, मेरी बहन, मेरी बहन की बेटी, बहन की बेटी के नाना, नाना यहां पर, तो नाना कौन होता है, नाना होता है मम्मी का पिता, है ना, माता का पिता, ठीक है। तो बहन के ये यहां पर इसके पिता हो जाएंगे, तो इसके भी पिता होंगे। और इसका भाई था, इसका भाई, तो भैया पिता का भाई कौन होता है, चाचा होता है। पिता का भाई कौन होता है, चाचा या ताऊ, जो भी दिया होगा। अंकल आपको ऑप्शन में लिखा मिलेगा, अंकल आपको ऑप्शन में लिखा मिलेगा, option number C, option number C आपका राइट होगा। नेक्स्ट।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह तेजी से बताएंगे सभी लोग इसका सही जवाब क्या है। हॉट, हॉट के लिए यहां फोर दिया है, S L G twenty five है, एम ओ बी सिक्स लिखा हुआ है, N L Y thirty five है, एस यू एन एट का कोड आपको बताना है। जल्दी से बताएंगे सभी लोग, सभी लोग बताएंगे फटाफट से आंसर क्या होगा भाई, क्या आंसर आपका होने वाला है। हॉट, हॉट से आपको ये बनाना है, किस प्रकार से बना है चेक करो, लॉजिक लगाओ, लॉजिक लगाओ। फिर यहां एम ओ बी सिक्स को N L Y thirty five लिखा हुआ है, या तो पहले नंबर चेक कर लो बेटा, नंबर से अगर लॉजिक बना पा रहे हो तो अच्छी बात है। नंबर से देखो चार से पच्चीस बना, छह से पैंतीस बना, किस प्रकार से बना। चार से पच्चीस बनाना है तो चार में एक जोड़ूंगा पांच, और पांच में पांच की गुणा कर दी पच्चीस। भैया छह में एक जोड़ूंगा सात, सात में पांच की गुणा कर दी पैंतीस, तो यहां आठ में एक जोड़ूंगा नौ, और नौ में पांच की गुणा कर दूंगा तो कितना हो जाएगा पैंतालीस, अर्थात पैंतालीस वाला आपका आंसर होगा, बाकी चालीस वाले आप हटा देना तुरंत ही। इतना काम तो हो गया। एच का अपोजिट एस होता है हाई स्कूल, लव के अकॉर्डिंग आपको ये याद कराया था, जीटी रोड ये हो गया है ना, सारे अपोजिट लिखे हुए हैं तो आप भी अपोजिट लिख दो भाई। एस का अपोजिट क्या होगा, हाई स्कूल, you उफ ये गर्मी है ना, एन एम एन दोनों एक साथ आपको याद कराए थे। H F M, H F M forty five, option number D, option number D हमारा बिल्कुल शानदार तरीके से राइट होगा। बहुत ही गजब, बहुत ही शानदार। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बारह, सीरीज जीरो दो दस, फटाफट से बताओ, पंद्रह सेकंड का क्वेश्चन, पंद्रह सेकंड के अंदर अंदर आंसर टिक हो जाना चाहिए आप लोगों का, इससे ज्यादा समय नहीं है ना। चलो जी, आदित्य सिंह कह रहे हैं चाचा होगा सर। हाँ बेटा चाचा होगा, मैंने कौन सा मामा लगा दिया ऑप्शन में, चाचा ही तो लगाया है, ध्यान से देखो। बहुत गजब, बहुत शानदार अंकित राणा, बिल्कुल गजब, बिल्कुल गजब मेरे भाई। ये सीरीज कई बार एग्जाम में आई हुई है और बार बार आती भी रहती है, ऐसा नहीं है कि आती नहीं है, कई बार पूछी गई है बेटा। यहां पर क्या लॉजिक है ध्यान से देखो, बहुत ही शानदार सा लॉजिक है। यहां जीरो की पावर तीन प्लस का जीरो है ना, फंसाने वाला क्वेश्चन है, एक की पावर तीन प्लस का एक, फिर आगे चलूंगा तो दो की पावर तीन प्लस का दो, आगे चलूंगा तीन की पावर तीन प्लस का तीन, अर्थात जितने की पावर तीन कर रहे हो ना उसमें आप उतना ही जोड़ रहे हो। आगे नंबर किसका आएगा, पांच का आएगा भैया। यहाँ फाइव की क्यूब करोगे प्लस फाइव इसमें ऐड कर दोगे तो भैया 125 और पांच कितने होते हैं, 130 होते हैं। 130 आपका बिल्कुल सही जवाब होने वाला है। एक तरफ से हर किसी स्टूडेंट का आंसर 130 130, बहुत शानदार, बहुत गजब। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेरह, सिमिलर सेट की मैंने बात कही थी, एक सम, एक क्वेश्चन की पूरी पूरी संभावना रहेगी सिमिलर सेट से।
लॉजिक लगाओ क्या बनने वाला है। छह नौ उनसठ लिखा हुआ है, अट्ठारह पांच पिचानवे, क्या आपका आंसर आने वाला है? क्या आपका आंसर आने वाला है? तेजी से बताएंगे सभी लोग, सभी लोग बहुत शानदार तरीके से, बहुत शानदार तरीके से सारे सब्जेक्ट, चारों सब्जेक्ट आपको मिलने वाले हैं इस लाइव मॉक टेस्ट में। रीजनिंग, रीजनिंग के बाद आपकी हिंदी आने वाली है, फिर जीएस और लास्ट में आपका मैथ। ठीक है, तो बिल्कुल तैयार रहिए। छह नौ उनसठ, छह नौ उनसठ लिखा हुआ है, तो फटाफट से बताओ कैसे बनेगा। छह गुना नौ, नौ छिक्के कितने होते हैं भैया? चौवन होते हैं, और चौवन में पांच अपनी तरफ से जोड़ दिया इसने, तो अट्ठारह पंजे नब्बे होते हैं। फर्स्ट और सेकंड की गुणा करी और पांच अपनी तरफ से जोड़ दिए, पांच अपनी तरफ से जोड़ दिए, तो ऐसा ही ढूंढ लो। सोलह गुणा दस करूंगा एक सौ साठ, एक सौ साठ में पांच जोड़ूंगा एक सौ पैंसठ, गलत। तीस गुणा बीस करूंगा तो भैया ये छह सौ बनेगा, छह सौ पांच आना चाहिए था, गलत। पचास गुणा दस करूंगा, पचास धाम पांच सौ, है ना, और इसमें अगर मैं पांच जोड़ता हूं तो पांच सौ पांच बन जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलेंगे, है ना, जोड़ना घटाना गुणा भाग सब इसी तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौदह है, एक ही परिवार के सात सदस्य हैं T U V W X Y Z. मैंने बताया था एक से दो क्वेश्चन आपको, दो क्वेश्चन मानकर चलना कि आपको एग्जाम में मिलेंगे। इस प्रकार से टाइम टेकिंग क्वेश्चन थोड़ा सा जो आपका समय खर्च करेंगे उनसे आपको बचना है, उनसे आपको क्या करना है, उनसे बचना है। आप 18 कर जाना, कोई दिक्कत नहीं है। 18 क्वेश्चन आप अगर 16 से 17 मिनट तक भी कर पाते हो कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छा स्कोर है, बहुत अच्छा स्कोर है। अगर आप 16 या 17 मिनट में 18 क्वेश्चन कर जाते हो तो कोई आपको रोकने वाला नहीं है फिर। चलो देखो जरा, एक ही परिवार में सात सदस्य T U T U V W X Y Z, प्रत्येक की आयु अलग अलग है, वाई जेड से बड़ा है लेकिन वी से छोटा है। सबसे पहले आप यहां लिख लेना, वाई वाई जो है वो जेड से बड़ा है लेकिन वो किससे छोटा है, वी से छोटा है, वी से। यहां आप इस प्रकार से लिखोगे। एक्स टी से बड़ा है लेकिन डब्ल्यू से छोटा है, एक्स टी से बड़ा है लेकिन डब्ल्यू से छोटा है, साइड में ऐसे लिखोगे। भाई मुझे तो सबका आंसर नजर आ रहा है, स्क्रीन पर सबका आंसर नजर आ रहा है, गजब, अति सुंदर। तो फिर कहां टाइम टेकिंग रह गया, क्वेश्चन को देखते ही पंद्रह सेकंड के अंदर तो आपने फिर भी इसका आंसर बता दिया भाई, ये तो टाइम टेकिंग नहीं रहा फिर। चलो बहुत शानदार। फिर कह रहा है you we से बड़ा है लेकिन टी से छोटा है, यू जो है वो वी से तो बड़ा है लेकिन टी से छोटा है, तो यू यहां पर आएगा और ये ये चारों उठकर इसके ऊपर आ जाएंगे। तो क्रम कैसे बनेगा, सबसे ऊपर डब्ल्यू, फिर एक्स, फिर टी, फिर यू और नीचे वी, वाई और सबसे नीचे जेड आ जाएगा। तो सबसे टॉप पर पूछा था सबसे बड़ा वाला कौन है, सबसे बड़ा वाला तो डब्लू है, W. Option number A, option number A right होगा भाई, एकदम गजब। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह, बिलीव का कोड आपको दिया गया है, नेम का कोड आपको दिया गया है और डेस्टिनी का आपको कोड बताना है।
चेक करेंगे। मैंने इसमें भी आपको, इसमें भी आपको तरीका बताया था बेटा, जो बड़ा शब्द हो ना आप उसको मत देखना, जो छोटा हो ना उस पर लॉजिक लगा लेना। जैसे कि ये लिखा हुआ है नेम, आप बिलीव पर मत लगाओ, नेम पर लगाओ कि पिछहत्तर बनाना है, कैसे बना सकता हूं, समझ रहे हो ना। मतलब क्वेश्चन में समय बचा सकते हो, जितना बचा सकते हो उतना आपके लिए बेस्ट होगा। तो उसको चेक मत करो, इसको चेक कर लो पहले, इसको चेक कर लो, ठीक है ना, इसको चेक कर लो। नेम एन कितने पर होता है, चौदह पर, ए एक पर, एम तेरह पर। मैंने नंबर लिखे, क्या आप इससे पिछहत्तर बना पाओगे? पिछहत्तर, चौदह और एक पंद्रह और तेरह अट्ठाईस और पांच तैतीस बना भैया, यहां पर तैतीस बना, तैतीस अभी तो बहुत कम रह गया। तो मैं चलूंगा फिर अपोजिट की तरफ, मैं चलूंगा अपोजिट की तरफ, अपोजिट की तरफ। चौदह और तेरह सत्ताईस, एक और छब्बीस सत्ताईस, तेरह और चौदह सत्ताईस, पांच और बाईस सत्ताईस, जोड़ दो, तेरह और छब्बीस उनतालीस, तिरपन, तिरपन और बाईस हो गया भैया पूरा का पूरा पिछहत्तर। लो अपोजिट सम लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? अपोजिट सम। तो ऊपर वाले को चेक करने की जरूरत ही क्या पड़ी जब हमको नीचे वाले से आंसर मिल रहा है। तो इसका अपोजिट लिखूंगा डायरेक्ट। डी का अपोजिट होता है भैया तेईस, है ना, ई का अपोजिट होता है बाईस, मैं डायरेक्ट अपोजिट लिख रहा हूं। एस उन्नीस, उन्नीस और आठ होते हैं सत्ताईस, टी बीस पर बीस और सात होते हैं सत्ताईस, आई नौ पर नौ और अट्ठारह सत्ताईस, आगे चलोगे एन चौदह और तेरह सत्ताईस और लास्ट बचा पच्चीस और दो सत्ताईस, सबको जोड़ दो, तेईस और बाईस पैंतालीस, पैंतालीस और आठ तिरपन, तिरपन और सात हो गया आपका भैया साठ, अट्ठारह अठहत्तर और तेरह आठ और तीन ग्यारह, इक्यानवे, इक्यानवे और दो तिरानवे, नाइन्टी थ्री आया क्या आप लोगों का आंसर? फटाफट से बता दो। नाइन्टी थ्री, नाइन्टी थ्री, नाइन्टी थ्री, बहुत ही गजब। ऑप्शन नंबर बी एकदम राइट होगा मेरे भाई, बहुत शानदार। तो या तो रियल सम मिलेगा या अपोजिट सम पर क्वेश्चन मिलेगा, मैक्सिमम तो यही चीजें आपको मिलेंगी एग्जाम में। नेक्स्ट, रेलगाड़ी प्लेटफॉर्म पर और जहाज कहां रहता है भैया? जहाज शिप, पानी वाला जहाज की बात कर रहा है ना, है ना। रेलगाड़ी कहां प्लेटफॉर्म पर रुकती है, जाकर रुकने का स्थान जो है प्लेटफॉर्म पर खड़ी होती है ना, वहां से सवारियों को बिठाती है। तो उसी प्रकार से जहाज जो है कहां से सवारियों को या जो उसमें माल रखा जाता है वो कहां पर रखा जाएगा? रॉबिन बेटा, रॉबिन है, सॉरी राबिया पठान, राबिया पठान हैंगर आप गलत लिख रहे हो, वो हवाई जहाज के लिए होता है हैंगर, वो उसके रुकने का स्थान होता है, ठीक है, वो उसके रुकने का होता है। ये तो एक प्रकार से बोला है कि रेलगाड़ी कहां पर रुकती है बेटा? प्लेटफॉर्म पर। प्लेटफॉर्म पर यात्रियों को बिठाएगी। जहाज जो है यात्रियों को कहां से बिठाएगा? बंदरगाह से। पानी का जहाज की बात की गई है, पोर्ट, पोर्ट लिखा हुआ है देखो, पोर्ट बंदरगाह, और ये जहाज लिखा हुआ है शिप, यानी कि पानी वाला जहाज, ठीक है। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। अगला क्वेश्चन नंबर सत्रह।
क्वेश्चन नंबर सत्रह, इस पर सीन टू लगा देना। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, एक ओपन डाइस दिया गया है, जब आप उसको बंद करते हो तो कौन से बॉक्सेस आपके बनाए जा सकते हैं, कौन से बॉक्सेस आपके बनाए जा सकते हैं वो आपको चेक करने हैं, है ना। ओपन डाइस आपको दिया गया है तो आप क्या करते हो, सबसे पहले अपोजिट निकालते हो, अपोजिट चेक करो कौन से वाले को बना पाओगे और कौन से वाले को नहीं बना पाओगे। पहचान करो भाई, पहचान करो फटाफट से। अपोजिट निकालोगे तो इस ब्लैक वाली लाइन के अपोजिट में क्या आएगा, सबसे पहला आपने चेक किया भैया इसके अंदर एक सर्कल आएगा, इस खाली बॉक्स के अपोजिट ये वाला खाली बॉक्स आएगा, दूसरा वाला। आगे चेक करोगे तो इस खाली बॉक्स के अपोजिट ये लाइन वाला पार्ट आएगा, खाली बॉक्स के अपोजिट ये लाइन वाला पार्ट आएगा, ठीक है। इस तरीके से, इस तरीके से आपने अपोजिट निकाल लिया। अपोजिट निकालने के बाद चेक करो कोई अपोजिट यानी कि जो दुश्मन है वो पास में ना बैठा हो। एक सर्कल और दो खाली क्या आ सकते हैं, सर्कल वाला एक खाली ये आ जाएगा, दूसरा खाली आ जाएगा, पॉसिबिलिटी है पूरी पूरी बन जाएगा। सर्कल ब्लैक और खाली, सर्कल खाली और ब्लैक, पॉसिबिलिटी पूरा पूरा बन जाएगा। सर्कल और दोनों ब्लैक, सर्कल और दोनों ब्लैक, बेटा ये ब्लैक आ जाएगा, चलो मैं इसको तो मान लूंगा ये ब्लैक आ गया लाइन वाला, तो इस सर्कल के अपोजिट तो दूसरा ब्लैक था ना बेटा, दोनों ब्लैक और सर्कल एक साथ नहीं आ सकते, दोनों ब्लैक और एक सर्कल दोनों एक साथ नहीं आ सकते। ये लाइन वाला पार्ट क्योंकि इसके अपोजिट में था, ये तो आ जाएगा, एक तो चल जाएगा लेकिन दूसरा नहीं चल पाएगा। दोनों ब्लैक और खाली, ये ये और एक खाली इनमें से आ जाएगा, बिल्कुल बन जाएगा। एक दो चार, एक दो चार बनाया जा सकता है, एक दो और चार बनाया जा सकता है। बहुत गजब, बहुत गजब। नेक्स्ट आगे की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह फटाफट से बता दो, फिर आपकी हिंदी का समय हो चुका है, है ना। जल्दी से बताओ सभी लोग फटाफट से, यहां पर आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। यात्री, हवाई जहाज, टैक्सी। यात्री, हवाई जहाज और टैक्सी, पैसेंजर, प्लेन और टैक्सी के बीच में आपको डायग्राम बताना है, कौन सा डायग्राम सबसे बेस्ट होने वाला है, कौन सा डायग्राम सबसे बेस्ट होगा यात्री, हवाई जहाज और टैक्सी के बीच में। मैंने बताया था रिलेशन बिटवीन टू वर्ड्स, दो शब्दों के बीच में संबंध। यात्री और हवाई जहाज, हवाई जहाज में यात्री बैठकर जाते हैं, है ना, टैक्सी में भी यात्री बैठकर जाते हैं। हवाई जहाज और टैक्सी दोनों अलग अलग आएंगे, है ना। तो सबसे साउंड में कोई प्रॉब्लम है क्या? साउंड ठीक तो है बेटा, क्यों झूठ बोल रहे हो हैं? चलो बहुत शानदार, बहुत शानदार। हवाई जहाज और टैक्सी की अगर मैं बात करूं तो ध्यान से देखो, बीच में आप रखोगे पैसेंजर को, पैसेंजर को, है ना। पैसेंजर जो है आपके हवाई जहाज में भी जाएंगे, एरोप्लेन में, और टैक्सी में भी बैठ के जाएंगे भैया, टैक्सी में भी। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला सबसे बेस्ट होगा, सबसे बेस्ट, है ना।
चलो जी, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन नंबर उन्नीस। यहां फटाफट से चेक करके बताओ कि आपका आंसर क्या होगा। ऑप्शन ये पहला लिखा हुआ है, इधर दूसरा लिखा हुआ है, इधर तीसरा लिखा हुआ है, इधर चौथा लिखा हुआ है। चेक करो क्या लॉजिक लगाया। ये है आपका फिगर एनालॉजी का क्वेश्चन, आकृति सादृश्यता। भैया यहाँ ट्राइएंगल है, अंदर एक रेक्टेंगल दिया है। यहाँ क्या है, बाहर की तरफ रेक्टेंगल है, अंदर की तरफ पेंटागन दिया गया है। बस तो पहचान करो कौन सा सबसे बेस्ट है। सत्रह नंबर में दोनों एक साथ खाली कैसे आएंगे? बिल्कुल आ सकते हैं, कोई रोकने वाला नहीं है। क्यों नहीं आ सकते? ये वाला खाली और ये वाला खाली एक साथ नहीं आ सकता क्या भाई? ये वाला खाली थोड़ी ना आएगा, ये वाला तो आ सकता है। ये दोनों खाली आ सकते हैं मेरे भाई, दोनों आ सकते हैं, अलग अलग कंपनी के हैं, बिल्कुल आएगा वो। ठीक है भाई, ध्यान से देखो, बाहर वाले में कितनी लाइन है? तीन। यहां बाहर वाले में कितनी है? चार लाइन। अंदर वाले में चार लाइन थी और अंदर वाले में पांच, मतलब एक एक लाइन बढ़ाकर लिखा गया है। तो आप यहां चेक करोगे स्टार, स्टार वाले में बाहर वाले में चार कोने दिए गए हैं, चार। तो अब जो हमारा बाहर आएगा उसमें पांच कोने आएंगे, पांच कोने आएंगे ना बाहर वाले में। एक दो तीन चार पांच छह दिए हैं, गलत। एक दो तीन चार पांच छह, इसमें छह दिए हैं, ये भी गलत। एक दो तीन चार पांच दिए हैं, बिल्कुल सही। एक दो तीन चार पांच छह, ये गलत। कहानी खत्म हो जाती है, कहानी खत्म हो जाती है। ऑप्शन नंबर तीन आपका बिल्कुल राइट होगा, बिल्कुल राइट। और अंदर वाले में एक और बढ़ जाएगा, क्योंकि यहां आपके पांच दिए हैं तो अब छह वाला आ जाएगा। इसमें छह आ रहे हैं, ध्यान से देख लो, एक दो तीन चार पांच और छह, क्योंकि इस वाले में अंदर वाले में पांच थे। ठीक है, आपका आखिरी क्वेश्चन फटाफट से बता दो। हिडन फिगर, इस फिगर को आपको ढूंढ कर निकालना है कि ये फिगर आपको कहां मिलने वाली है, ये फिगर आपको कहां मिलने वाली है। क्वेश्चन फिगर को आंसर फिगर में ढूंढ कर निकालो भाई, दिख जाएगा तुरंत, तुरंत दिखेगा आपको। चलो जल्दी से बताएंगे सभी लोग फटाफट से। आखिरी क्वेश्चन है, ये सबका सही होना चाहिए, ये सभी का सही होना चाहिए, फटाफट से बता दो। एक लाइन और उस पर ट्रायंगल आपको चाहिए, एक लाइन पर एक ट्रायंगल लटका हुआ होना चाहिए। भैया कहां दिखाई दे रहा है फटाफट से बता दो। क्या फर्स्ट ऑप्शन में आपको मिला लाइन के साथ ट्रायंगल लटका हुआ? नहीं। इधर देखा तो इधर भी आपको कहीं नहीं मिला। अगले वाले में आया तो यहां आप देख पा रहे हो, ये देखो जरा, ये देखो आपको ये ट्रायंगल मिल गया इस लाइन के साथ। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा आपका? सी वाला ऑप्शन, सी वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट है, एकदम शानदार। किसी को कोई दिक्कत या परेशानी हो तो बता सकते हो बेटा। चलो बहुत शानदार। आपका स्कोर कितना रहा एक बार जल्दी से मुझे बता दो बेटा, आपका स्कोर कितना रहा है फटाफट से बताएंगे। बहुत ही गजब स्कोर है, उन्नीस बीस, उन्नीस बीस, अट्ठारह बेटा, अट्ठारह सत्रह उन्नीस बीस, बहुत अच्छा स्कोर है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये स्कोर आपका बहुत शानदार है, बिल्कुल इसी प्रकार से एग्जाम में भी आपका यही स्कोर होने वाला है। और सर आ चुके हैं बिल्कुल आपके हिंदी के लिए, तो।
हेलो बच्चों, नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त होंगे। और आपका जो मॉक टेस्ट है ये बिल्कुल एक शानदार अंदाज में आगे जा रहा है। और मुझे लगता है बच्चों कि आज जो इस मॉक टेस्ट में एक अच्छा खासा टोटल कर लेगा, अच्छा खासा टोटल का मतलब है कि जो 60 प्लस सही कर लेगा वो एक बहुत अच्छा चांस लेकर के चल रहा है अपने, ठीक है। तो आपका टारगेट ये होना चाहिए कि यार 60-65 के बीच में तो जरूर आ जाए, और जो 65 प्लस करता है मैं सोचता हूं फर्स्ट चॉइस ले लेगा अपनी। तो बच्चों उस तरीके से अब आपका अगला क्वेश्चन आ जाता है, ये एक से कर दिया, कोई बात नहीं, आप इसको 21 से कर लेना, 21 मान लीजिएगा, कोई बात नहीं है, ठीक है बच्चों। तो टोटल आपका स्कोर रीजनिंग में क्या बना है वो आपको पता लग गया होगा, 20 में से आपने कितना किया है। लेकिन मैं फिर बोल रहा हूं कि टीचर के साथ करने में ना हमें ऐसे लगता है कि हमने सब कुछ कर डाला, और बच्चों हमारे साथ करने में टाइम का भी नहीं पता चलेगा, क्योंकि एक्चुअल में जो अकेले में किया जाता है उसी में पता लगता है कि मैं टाइम में कर पा रहा हूं या नहीं। लेकिन मैं आपको इतना कहना चाहूंगा कि बेटा देखिए, ये फिक्स कर लीजिए कि जैसे रीजनिंग है ना आपकी, रीजनिंग को सबसे शुरू में हमने पेपर इस मॉड्यूल पे रखा है ये कि सबसे पहले हिंदी को रखा है, उसको सॉरी रीजनिंग को रखा है, जैसे रीजनिंग वाले सर करा गए, अब मैं हिंदी कराने आया हूं, फिर नवीन सर जीएस कराने आएंगे और उसके बाद राहुल सर मैथ्स। और मैंने यही क्रम आपको बताया था बच्चों कि आपको एग्जाम में यही क्रम अपनाना होगा। तो रीजनिंग में आपको जो देखिए क्वेश्चन चाहे जितने भी हों, लेकिन मैं ये कहता हूं कि 20 से 21 मिनट इतना ही टाइम दीजिएगा, इससे ज्यादा अगर लग रहा हो तो भाई जो है फिर आप स्किप करिए, क्वेश्चनों को स्किप आप कम कर रहे हैं। कभी भी हमारा जो समय खाएगा ना वो हमसे ना होने वाला क्वेश्चन खाता है, ठीक है। जो हमसे नहीं होगा सिर्फ वही क्वेश्चन हमारा समय खा सकता है, जो होने वाला है वो कभी समय नहीं खाता है। इसलिए ना होने वालों को आपको पहचानना है बस, ठीक है। रीजनिंग के बाद बच्चों ये हिंदी में कराने आया हूं और इसी क्रम को मैं आपके दिमाग में रटाने आया हूं कि सबसे पहले आपको रीजनिंग करनी है, फिर हिंदी करनी है। और हिंदी में बेटा सात से सात मिनट से ज्यादा आपको समय नहीं लगना चाहिए। अगर मैं जीएस की बात करूं तो यहां छह मिनट से ज्यादा आपको समय नहीं देना है, five to six minute only. और बच्चों अगर मैं बात करता हूं मैथ्स की, तो मैथ्स के लिए आपके पास अगर इसको घटा घटू के देखोगे ना तो ये बन जाता है आपके पास 27 मिनट अभी बाकी हैं। तो 26 मिनट मैं आपको ये मानता हूं कि 25 से 26 मिनट मैथ्स के लिए आपको देनी है, लास्ट में बचानी है, ये टारगेट होना चाहिए।
ठीक है। और कुछ क्वेश्चन रीजनिंग में जो रिव्यू के लिए छोड़ जाओ। देखिए हिंदी में और जीएस में रिव्यू का क्वेश्चन मत करना, मतलब इनको हम दोबारा देखना पड़े नहीं, जो है एक बार में याद आएगा। अब किसी को बेटा कोई ये तो थोड़ी है कोई और आके बताएगा हमें, हिंदी में जो याद आएगा वो आएगा, जो नहीं आएगा वो नहीं आएगा। घबराना है नहीं, मुश्किल आ गई जी मेरा तो ये हो गया, नॉर्मलाइजेशन आपको बराबर कर देगा, इसलिए बिल्कुल चिंता वाली बात नहीं है, ठीक है। तो ये एक टाइम है जो मैंने आपको बताया और इसी टाइम से मैंने आपको मॉक टेस्ट कराया है सेपरेट सेपरेट एप्लीकेशन पर, इसी वजह से कि आपको पता लगे एक्चुअल में हम धीमे तो नहीं चल रहे पेपर में, ठीक है बच्चों। चलिए तो कुल मिलाकर के पहला क्वेश्चन है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। तो व्यावसायिक कौन सा सही लिखा हुआ है, एक बार से आंसर पोल लगा दो यार, एक बार आंसर कर देंगे बच्चों। व्यावसायिक व्यावसायिक व्यावसायिक, तो कौन सा सही लिखा हुआ है, एक बार सभी इसका आंसर करेंगे, क्योंकि गलती नहीं होनी चाहिए बच्चों। गलती से गलती की मैं उम्मीद नहीं करता, क्योंकि ये आपका टेस्ट है और जब ये टेस्ट है तो यहां पर गलती की कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। देखिए ये तो देखते ही कट जाएगा, दोनों तो देखते ही, व्यावसायिक व्यावसायिक और ये, तो दोनों में इनमें कंफ्यूजन यहां हो सकता है। व्यावसायिक, तो बच्चों ये मात्रा भी कभी नहीं आती, छोटी की मात्रा बनती है, तो फिर आपका एक ही ऑप्शन है बेटा। जैसे व्यापार है ना, तो वहां व्यापार तो आता है ना, तो ये व्यावसायिक में भी आएगा, क्योंकि ये व्यापार से ही बना हुआ है। इस बात से अब ये याद रह जाएगी आपको, ठीक है। तो इसका first option is correct. Next चलते हैं बच्चों, नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। हस्तक्षेप, हस्तक्षेप, हस्ताक्षेप, हस्तक्षेप। बेटा मैंने आपको एक बात बोली है, ये बात आपको पेपर में आपके माइंड में टकराएगी कि यहां पर एसएससी जीडी में जो हिंदी आती है वो सामान्य बोलचाल की हिंदी आती है, जिन शब्दों को आप रोज यूज करते हो। व्यवसायिक शब्द रोज यूज का है। हस्तक्षेप मेरी मेरे बीच में, मेरी बातों के बीच में कोई हस्तक्षेप नहीं करेगा जब तक मैं लेक्चर दूंगा। मुझे इसमें कोई बिल्कुल भी हस्तक्षेप किसी का पसंद नहीं है। तो बच्चों ये ना सामान्य बोलचाल का शब्द है, ऐसा ही शब्द आपके लिए आने वाला है, ठीक है। तो ये ना सोचे कि सर किस तरह के वर्तनी, ऊट पटांग वर्तनी नहीं आएगी जिनको आप रोज नहीं बोलते हो, ठीक है, क्योंकि इन्होंने लिखा है सिलेबस इस तरह का। तो हस्ताक्षेप, हस्तक्षेप तो बेटा एक ही बात है। देखिए ये सब चीजें कैसे सही होती है वर्तनी, हालांकि नवीन सर ने बहुत अच्छे अच्छे नियम आपको वर्तनी के कराए हैं चिराग बैच में, ठीक है, ऊपर वीडियो में मिल जाएंगे आपको बहुत सारी में। लेकिन फाइनली जो वर्तनी सही होती है वो इस तरह से सही होती है जिसने रीडिंग ज्यादा कर रखी है, जिसने अखबार पढ़ रखे हैं, जिसने बुक्स पढ़ रखी है हिंदी की, उनकी ये ये ऑटोमेटिकली सही हो जाती है बच्चों, क्योंकि उसको देखते ही लग जाएगा यार हस्तक्षेप मैंने कभी ऐसा लिखा ही नहीं देखा।
ठीक है, तो उस तरीके से। और जो कई सारे बच्चे तो उच्चारण ही गलत करते हैं, हस्ताक्षेप मत करना भाई मेरी बातों में, तो वो इसको हस्ताक्षेप ही लगाते हैं। फिर जब वो बोल ही गलत रहे हैं तो वो करेंगे सही बिल्कुल भी नहीं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता हूं। हर्ष, हर्ष का विलोम बता दीजिए बच्चों। इसमें खुशी है, विषाद है, उल्लास है, आनंद है, क्या हो सकता है? हर्ष का विलोम इनमें से क्या हो सकता है? बेटा आपको पता है हर्षोल्लास, हर्षोल्लास के साथ ये पर्व मनाया जाता है। ऐसी चीजों को सोचा करो, आपको यह नहीं पता हर्ष क्या है। हर्षोल्लास आपने सुना है तो वहां हर्षोल्लास मतलब कुछ खुशी की सी बात हो रही होगी, ठीक है, आपको मतलब भी नहीं पता तब भी। अब आप कहोगे खुशी, खुशी इसका पर्यायवाची तो हो सकता है लेकिन इसका विलोम नहीं हो सकता। उल्लास, ये हर्षोल्लास तो इसके साथ ही आता है, तो भैया उल्लास तो खुशी है एक प्रकार की, आनंद तो नहीं आएगा जब विलोम जा रहा हूं। तो अगर खुशी है तो कुछ उल्टा। अब आपको पता है कि विषाद मुझे नहीं पता क्या है, लेकिन इतना पता है कि यार ये तीन चीजें नहीं है, तो इसको कहते हैं एलिमिनेटरी तरीका जो है, मतलब आप एलिमिनेट कर दीजिए ऑप्शन को कि ये नहीं हो सकते तो ये होगा। तो ये तरीका बड़े कारगर है बच्चों। कई बार ऐसा होता है कि आप देखिए हमें डायरेक्ट इसका याद नहीं है, लेकिन हमें तीन ऑप्शन दिख रहे हैं, ये नहीं हो सकते, तो आप उनको एलिमिनेट करिए और उसको लगा दीजिए। कई बार ऐसा होगा बच्चों कि एक उत्तर आ रहा है, एक क्वेश्चन है और उसका ना, मैं ये नहीं कह रहा ये हिंदी में होगा, रीजनिंग में भी हो सकता है, ये आपका जो है जीएस में भी हो सकता है कि एक क्वेश्चन है उसका हमें ये पता है कि ये दो ऑप्शन नहीं हो सकते, लेकिन इन दो में मैं मान लीजिए शक में हूं, तो फिर मुझे वो टिक करके आना चाहिए या नहीं आना चाहिए? तो मैं कहूंगा बेटा 100% टिक करके आना चाहिए। नेगेटिव मार्किंग से इतना भी मत डरो, क्योंकि 1/4 की नेगेटिव मार्किंग आपका नुकसान नहीं करती है। अगर आपको चारों में से एक ऑप्शन भी ऐसा लगता है कि ये नहीं हो सकता, तीन में से कोई सा हो सकता है, तुक्का जरूर लगाओ, लेकिन चारों का ही नहीं पता है, क्वेश्चन सुना ही नहीं है, फिर लगाओगे तो नुकसान होगा। ठीक है, चलिए ये बहुत काम की बात मैंने आपको बताई है। और बेटा देखिए हमें पता था यार हर्ष है तो ये विष, विष आ रहा है ना, तो विष आपको पता ही है कि यार विष कोई अच्छी चीज तो होती नहीं है, तो बुरी चीज होगी। तो इस तरीके से ये भी हमारा एक्यूरेट निकाला जा सकता था। आगे बात करें स्वार्थ। बेटा देखिए तेज चलो, मैं तेज चल दूंगा, इस मॉक टेस्ट को हम एक घंटे में कवर भी कर देंगे, कोई बात नहीं है, हमें कोई टाइम नहीं लगेगा। लेकिन बच्चों ये जो बीच की बातें बता रहा हूं ना, ये एग्जाम में काम आएंगी, इस वजह से मैं इतना धीमे चल रहा हूं। ठीक है, स्वार्थ की बात करें, परमार्थ, निस्वार्थ, विषाद, परिष्ट। अब देखिए स्वार्थी व्यक्ति आपने बहुत बार सुना होगा, स्वार्थ, स्वार्थ वही होता है यार अपने मतलब की बात करता है, और इनमें से सबको पता है यार कि ये तो सबको ही पता है, देखते ही मेरे ख्याल से हर कोई इसको कर देगा। जैसे आप हमसे बोलते हो सर आप निस्वार्थ भाव से हमारी, हमारे लिए पढ़ाई करवा रहे हो, तो निस्वार्थ मतलब आपको एकदम से याद आ जाएगा, स्वार्थ को देखते कि निस्वार्थ इसका होता है।
चलिए रंक की बात करें तो इसमें रंक का समानार्थी पूछा है बच्चों, पिछले में समानार्थी तो नहीं था, नहीं विपरीत ही था, फिर ठीक है। तो यह है समानार्थी। अब समानार्थी मतलब इसके जैसे अर्थ वाला, ऑलमोस्ट ये पर्यायवाची ही कह सकते हो, ठीक है, समान अर्थ वाला। अब समान अर्थ वाला रंक, रंक का आपको पता है विलोम तो सबको पता है राजा। अब बहुत सारा बच्चा इस रंग का राजा ही लगा जाएगा कि राजा रंक, ये जोड़ी हम लगातार तीसरी चौथी क्लास से सुनते आ रहे हैं, राजा रंक राजा रंक। एक विलोम रटता है ना बच्चा, वो राजा रंक ही रटता है, तो उसको रंग का उल्टा राजा हमेशा पता होता है। लेकिन बच्चों वहां विलोम नहीं पूछा, विलोम होता तो सौ प्रतिशत यही उत्तर होता, लेकिन आपको क्या पूछा है, आपको पूछा है रंक का समानार्थी। अब आपको पता है यार राजा तो अच्छी चीज होती है, तो इसका मतलब रंक तो गरीब होता होगा, राजा अमीर चीज है, अब ये रंक गरीब होता होगा। अब गरीब होता होगा भाई, इसका मतलब हमें नहीं पता था, पर अब हमें पता चल गया राजा इसका विलोम है तो, तो ये जरूर गरीब होगा। अब गरीब का इनमें से कौन सा ऑप्शन हो सकता है? सर वीरांगना नहीं हो सकता, सर रक्त तो बिल्कुल नहीं हो सकता, तो यहां पर एक ही आदमी है, या दरिद्र, बेचारा, ये सब इसके ही पर्यायवाची हैं। ठीक है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलता हूं। आभूषण का पर्यायवाची शब्द नहीं है, बताइए क्या होगा? आभूषण, आभूषण, अलंकार, उल्लास, गहना, विभूषण। क्या आपको यहां जरूर इस बात को पढ़ लेना, बहुत सारा बच्चा कहता है सर आभूषण तो गहना होता है, फटाक से लगा के आ जाएगा, और उसने एक बार अलंकार भी हिंदी में पढ़ रखा था, अलंकार का अर्थ आभूषण। हिंदी, हिंदी में जब अलंकार पढ़ाते हैं तो सबसे पहला क्वेश्चन यही होता है भैया अलंकार का अर्थ आभूषण होता है, तो वो इसको देखते ही लगाया जाएगा। लेकिन कई बार हम इस चीज को भूल जाते हैं बच्चों, इसको जल्दबाजी, इसी को कहते हैं जल्दबाजी और आता हुआ प्रश्न गलत हो जाना, इसी चीज को बोलते हैं बच्चों। तो प्लीज इस नहीं को बहुत गौर से पढ़ना। ये वो चीजें बता रहा हूं कि जो एग्जाम में आपको गलतियां कराएंगी ही कराएंगी, ठीक है। और आप कहोगे सर अलंकार आभूषण मैंने तो सर ये पढ़ लिया था, नहीं मेरे को दिखाई नहीं दिया। भाई क्या पत्थर पड़ गए थे क्या यार, थोड़ा ध्यान से पढ़ लेते। तो बेटा यहां पर हम कहेंगे इसका उल्लास होगा, उल्लास का मतलब तो खुशी होती है, अलंकार, गहना, विभूषण, ये तीनों इसके पर्यायवाची हैं बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। टेढ़ी खीर होना, टेढ़ी खीर होना इस मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? देखिए टेढ़ी खीर होना एक मुहावरा है, बिल्कुल आप सबको देखिए जहां बाद में ना आता हो वो सब मुहावरे होते हैं, और जहां ना ना आए वो लोकोक्ति होती है। मुहावरे लोकोक्ति में सीधा सा अंतर, ठीक है। चलिए तो हाँ, अब देखिए टेढ़ी खीर होना मुहावरे का अर्थ क्या है? असंभव कार्य हो सकता है। टेढ़े टेढ़े होकर खीर होना, बेटा जहां खीर वर्ड आएगा ऐसे तो बिल्कुल ही नहीं होते हैं, ठीक है। खीर खराब होना ऐसे तो बिल्कुल ही नहीं हो सकते हैं। कार्य का बहुत कठिन होना। अब ये दो ही ऑप्शन बचते हैं जिनको हमें लगाना है। यार ये काम करना आसान नहीं है, बड़ी टेढ़ी खीर है, मतलब असंभव नहीं है, बहुत टेढ़ी खीर है, हो तो जाएगा। तो इसका मतलब क्या है बच्चों कि कार्य का बहुत कठिन होना, ये नहीं है कि असंभव है, टेढ़ी खीर है, हो जाएगा पर बहुत आराम से नहीं। तो वही हम ये यूज करते हैं और ये डेली यूज का ही शब्द है बच्चों, टेढ़ी खीर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द चुने, नीचे लिखी हुई। बेटा ये ऊपर लिखी हुई, ऊपर लिखित कह सकते हैं, तो ये तो नीचे तो बिल्कुल नहीं हो सकता। स्वयं लिखित होता है स्वयं द्वारा, मेरे मेरी हैंडराइटिंग में नोट्स है, मेरी हैंडराइटिंग, आप देखो हिंदी अंग्रेजी बहुत अच्छी जानते हो, मेरी हैंडराइटिंग, और उसको हिंदी में कहते हैं स्वयं लिखित, ठीक है बच्चों। और ये हस्तलिखित, हाथ से लिखे हुए, जैसे हम आपको नोट्स दे देते हैं वो हस्तलिखित है। अब ये क्या है, निम्नलिखित, तो ये निम्न का मतलब जैसे आपने देखे होंगे बहुत सारे, जैसे हम कहें बहुत सारे देशों के नाम निम्नलिखित हैं, तो नीचे ही तो लिखते हैं ना फिर उन देशों के नामों को, तो निम्नलिखित का मतलब है नीचे लिखित है, ठीक है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता हूं, जो सब काम अपने भरोसे करता हो उसको क्या करेंगे? स्वतंत्र, स्वावलंबी, पराधीन, परावलंबी। बताइए बच्चों, जो सब काम अपने भरोसे पर करता हो उसको क्या बोलेंगे? सर स्वतंत्र बोल जाएंगे क्या? जो अपने भरोसे पे करता हो स्वतंत्र जी। बहुत सारा बच्चा इसमें जरूर कंफ्यूज होगा। सर स्वावलंबी है जी। सर पराधीन तो मतलब है दूसरे के अधीन, पर माने दूसरा और उसके अधीन, तो ये तो गुलाम है, ये तो नहीं हो सकता। परा, परा मतलब फिर परावलंबी दूसरे पर आश्रित, ये भी फिर यही हो गया। स्वावलंबी स्वयं पर आश्रित, स्वतंत्र पूरी तरह से स्वतंत्र, मतलब जिस पर किसी और का कोई वश ना चलता हो वो एक स्वतंत्र है, अपने हिसाब से तंत्र को चलाता हो, स्वतंत्र, ठीक है। तो बच्चों ये अपने हिसाब से चलाता हो तंत्र को, और ये है स्वावलंबी, अपने भरोसे पर कोई काम करता हो, यही स्वावलंबन है। तो इसमें स्वावलंबी ज्यादा सही है ना कि स्वतंत्र, ठीक है। स्वयं के अधीन जो हो वो स्वतंत्र हो सकता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैसे भारत स्वतंत्र है तो ये स्वयं के अधीन है। चलो बाहर चिड़िया है, यहां पर बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एक, मिमियाना, चहचहाना, दहाड़ना, भौंकना। बेटा ऐसा भी कभी कभी क्वेश्चन आ जाता है इनमें खाली स्थानों में कि आपको सबके वो पता हो बोलने की आवाज, जैसे दहाड़ना, ठीक है, तो इस तरीके से, तो यहां पर जैसे गाय आ जाए तो गाय का आएगा रंभाना, ठीक है, गाय रंभाती है। तो ऐसे बहुत सारों के बहुत सारे अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन ये पूछे वही है और ऑप्शन भी वही दिए हैं जिन आवाजों को आप रोज सुनते हो, जिनको आप रोज बोलते हो, यार चिड़िया बोल रही है, हम बोल लेते हैं चिड़िया बोल रही है, लेकिन वो बोलना नहीं है। वो क्या है एक्चुअल में? वो है चह चाहना, चिड़िया चह चाह रही है, ये बोलना चाहिए हमें। सर मिमियाता कौन है? जैसे हम बकरी और भेड़ के लिए अक्सर ये लगा देते हैं मिमियाना, ठीक है। और मेमना होता है ना बकरी का बच्चा, भेड़ का बच्चा, तो वो मेमना, उससे मिमियाना याद रख लेना, छोटा सा बच्चा है वो मिमिया रहा है। दहाड़ना आप सबको पता है यार, शेर की दहाड़ ये तो सबको ही पता होता है, और भौंकना भी सबको पता होता है यार, कुत्ते भौंकते रहते हैं, तो वो वाली चीज ये तो शायद सबको ही पता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं कि हमारे गांव में एक की स्थापना हुई। ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। अब आप इनमें से खुद देखेंगे, हमारे गांव में इनमें से अगर मैं कुछ बोलूंगा कि स्थापना हुई है तो स्थापना किस चीज के लिए बोलूंगा इन चारों में से। ये देखिए जनरल भाषा का क्वेश्चन जिनको हम रोज यूज करते हैं, ऐसे सेंटेंस है और वही पूछा जाएगा। यही एसएससी जीडी की हिंदी की खास बात है। ठीक है, हमारे गांव में एक की स्थापना हुई, एक तालाब की स्थापना। बेटा तालाब तो नेचुरल होते हैं, स्थापना तो वो होती है जिसकी हमने की हो, तो तालाब तो नहीं हो सकता। हमारे घर में, हमारे गांव में एक, यार घर की स्थापना थोड़ी होती है, घर तो बनाया जाता है, निर्माण कार्य करवाया जाता है, स्थापना नहीं हो सकती। दुकान भी एक निर्माण है और वो अपने लिए, तो यहाँ हमारे गांव में एक मंदिर ही हो सकता है और कुछ नहीं हो सकता इसके अलावा। और ये भी मैं क्यों हैरान हूं, केवल 80% लोग, 87% लोग ही सही कर रहे हैं। बेटा मैं ये चाहता हूं, ये तो यार 99 100% होना चाहिए आपका। ऐसे क्वेश्चंस में भी गलती करोगे तो कैसे चलेगा भाई? ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हो सकता है तुम ही यह पात्र फाड़ा हो। ये कई जगह बोलते हैं, इसी तरह से बोला जाता है सेंटेंस, हो सकता है तुम ही यह पात्र फाड़ा हो। इस तरह की लैंग्वेज है कई जगह की लोकल, तो वो इसमें गलती नहीं छांट पाएंगे। लेकिन एक्चुअल क्या है, जो यहाँ हिंदी भाषी, प्योर हिंदी भाषी क्षेत्र वाले, वो एकदम से इसमें गलती बता देंगे कि यार ये तो एकदम गलत है। हो सकता है, हो सकता है बेटा यहां पर ना इसको चेंज करना है, किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं, नहीं बदलाव तो करना पड़ेगा। हो सकता है तुम ही, तुम ही ने यह पात्र फाड़ा हो, बिल्कुल तुम ही हमें सही मानना है और इसकी जगह लगाना है, तुम ही ने यह पात्र फाड़ा हो, तुम ही ने यह पात्र फाड़ा है।
ने यह पात्र फाड़ी है, ये भी गलत है, पात्र तो एक पुल्लिंग है, फाड़ा हो या फाड़ा है, यहां पर अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है तो गलत हो रहा है, क्योंकि तुम्ही ने यह पात्र फाड़ा है, अगर सिर्फ इतना हो तुम्ही ने यह पात्र फाड़ा है फिर तो सही है, लेकिन अगर इसमें यह लग गया हो सकता है तुम्ही ने यह पात्र फाड़ा हो, तो ये अगर संभावना दिखाई जा रही है ना बच्चों, तो हो से ही दिखाई जाएगी, ना कि है। है से तो हमने निश्चित कर दिया कि तुम्ही ने फाड़ा है, यही फर्क है बस। ठीक है बच्चों, तो ये भी गलत ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ये 67% लोगों ने सही किया। क्या गलत बात करते हो यार आप। प्रेम का मूल्य मापा नहीं जा सकता, प्रेम का मूल्य मापा नहीं जा सकता, इसको हम क्या बोलेंगे बच्चों? जोड़ा नहीं जा सकता, गिना नहीं जा सकता, नापा नहीं जा सकता या आंका नहीं जा सकता। प्रेम का मूल्य इनमें क्या हो सकता है बताइए एक बार। जोड़ना नहीं हो सकता, गिनना नहीं हो सकता, नापना या आंकना। अब ये मेरे ख्याल से सभी सही कर देंगे यार। प्रेम यार तुम्हें पूरे दिन ही तो यही तो चाहिए यार, ये एज ही है तुम्हारी, हर टाइम तो आप लव प्रेम प्यार की बातें करते रहते हो। अगर ये क्वेश्चन आपका सही नहीं हुआ तो बेकार लानत है आप पे प्रेम प्यार की भाषा की बात करने वालों। ठीक है, तो आपने यार काम की बातें ढूंढा करो उसमें। तो प्रेम का मूल्य आंकना होगा बच्चों, आंका नहीं जा सकता, मापना वापना नहीं होता प्रेम का मूल्य, ये भावना है और भावनाएं आंकी जाएंगी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। चलो मतलब काम की बात सीखा करो इसमें। दिखा ना कितने बच्चों का सही था, चौसठ परसेंट। यार लानत है तुम्हारे प्यार पर, चौसठ परसेंट, मात्र चौसठ परसेंट बात करते हो दिन भर ये। चलिए आगे बात करते, कमेंट में देख लो यार, ऐसे लगता है कितनी मोहब्बत बरस रही है। जब भी कमेंट की तरफ दिमाग जाएगा तो ऐसा लगता है इस दुनिया में सिर्फ प्यार प्यार है और प्यार के अलावा कुछ है ही नहीं। चलो बहुत बढ़िया। वास्तव पर अकेलापन विधाता का एक अभिशाप है, यहां पर क्या हो सकता है? वास्तव पर अकेलापन विधाता एक अभिशाप, ये तो बिल्कुल ही ऐसा लग रहा है सर, ये तो बिल्कुल ही अलग सा कुछ लग रहा है, ये तो कुछ सेंटेंस सा बन नहीं रहा, पर बन जाएगा एक जगह करेक्शन होते ही। वास्तव पर अकेलापन, अकेला जो पन होता है वो विधाता का एक अभिशाप है। अकेला रहना यार, परिवार के साथ रहना चाहिए, अकेला एक अभिशाप है। तो बेटा ये वास्तव पर नहीं, वास्तव में लग जाए अगर यहां, तो अब पढ़ के देखो कि पर को हटा देता हूं, वास्तव में अकेलापन विधाता का एक अभिशाप है।
बहुत सही है सर। तो ये वास्तव पर एकदम बिल्कुल गलत लग रहा है बच्चों। तो यहां पर आप देख लेंगे जहां भी पर आ रहा होगा जिसमें वहां गलती है। तो पर किसमें आया, इसमें, तो भैया डी में गलती है। ठीक है बच्चों, तो ये 80% लोगों ने सही दिया है, बहुत बढ़िया। बयालीस हजार बच्चे आप लाइव हैं। तो एक बार बच्चों मैं चाहूंगा कि जब वीडियो खत्म हो जाए ऑफलाइन कमेंट कर देना कि कितने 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 मार्क्स हैं आपके, इससे मुझे पता चल जाएगा कि इस पेपर की कट ऑफ क्या रहनी चाहिए। ठीक है बच्चों, चलिए, तो गले को पराधीनता की बेड़ियां पड़ रही हैं, गले को पराधीनता की बेड़ियां, इनमें से कई क्वेश्चन हूबहू मिलेंगे, ये नहीं कि आपकी शिफ्ट में मिल जाएगा यार, शिफ्ट ही इतनी सारी हो रही है क्या बताएं। ठीक है, करीब जो एग्जाम हो रहा है वो 60 शिफ्टों के आसपास है, मतलब जो एग्जाम चलेगा वो 15 दिन के आसपास ही चलेगा, बीच में गैप बहुत है। ठीक है, तो 15-16 दिन गैप एग्जाम चलेगा, 4-4 शिफ्ट है हर डे पर, तो आप सोचिए कि 60-64 शिफ्ट है टोटल, 60 से 65 शिफ्ट के आसपास। किसी ना किसी शिफ्ट में ये सारे क्वेश्चन मिलेंगे, कोई किसी में मिलेगा, कोई किसी में, ये 100% है, मिलना ही है। ठीक है, अब वो आप पर डिपेंड है, आपकी किस्मत पर डिपेंड है कौन सा किसके में मिलेगा। गले को पराधीनता की बेड़ियां पड़ रही हैं, तो यहां पर आप बताइए तो यहां क्या हो सकता है, कहां पर गलती हो सकती है। सर पराधीनता बिल्कुल सही लिखा हुआ है, कोई वर्तनी वगैरह गलती तो नहीं है। बेड़ियां बिल्कुल ऐसा ही लिखा जाता है, पड़ रही हैं, है भी सही है, अंक की बिंदी आएगी है हमें। ठीक है, पर अब कोई त्रुटि नहीं, ऐसा तो नहीं है, क्योंकि गले को नहीं पड़ती यार, या तो ये होता गले में तो शायद थोड़ा सा सही लगता, गले में पराधीनता की बेड़ियां पड़ रही हैं, पर गले में नहीं होती भाई बेड़ियां। बेड़ियां होती हैं, आपने सुना होगा पैरों में, तो यहां गले में नहीं, पैरों में, पैरों में पराधीनता मतलब दूसरे की अधीनता, पराधीनता की बेड़ियां पड़ रही है, तो गलती किसमें हो गई, गले को में, ये पैरों में होना चाहिए। बहुत बढ़िया, एकदम से आपने सही छांट लिया है। मेरे ऊपर परिवार के पालन पोषण का क्या है, आभार है, आधार है, दायित्व है, निर्वहन है। परिवार का, जिम्मेदारियों का मुझे निर्वहन करना है, वहां लगता है निर्वहन जहां जिम्मेदारी शब्द आता है। तो मेरे ऊपर परिवार के पालन पोषण का क्या होना चाहिए बेटा, रोज बोला जाता है यार ये वाक्य, ये रोज की बोलचाल की भाषा का है। ठीक है, तो मेरे ऊपर परिवार के पालन पोषण का दायित्व आएगा बच्चों, इससे बेस्ट वर्ड यहां नहीं मिल सकता। तो दायित्व को ड्यूटी कह सकते हैं।
अच्छा, ओहो बेटा ये टाइपिंग मिस्टेक है, ये मैंने पढ़ा नहीं, ये ना पढ़ है, ये टाइपिंग मिस्टेक है, कभी आपने इस वजह से लगा दिया, सॉरी, ये टाइपिंग में मिस्टेक नहीं देख पाया। तो बेड़िया पड़ रही है, ये तो यही है ना बेटा। मैं बताऊं कि इसको ना, इसको गलती छांटने के बजाय आपको ये देखना चाहिए था कि यार ये ना पूरा सेंटेंस यही लिखा आता है। देखो गले को पराधीनता की, और ये बिल्कुल सेम टू सेम, यूं नहीं कि इसमें कुछ अलग कर देगा उससे, वो तो वही उतरना है, बस आपको देखना है इसमें गलती कहां है। ये मत सोचना कि जो ऊपर है वहां नीचे अलग करेगा, नहीं नहीं नहीं, ऐसी नहीं है। तो फिर तो वो हो जाएगा कि वो जो सुडोकू होता था दस अंतर छांटो, वो वाला हो जाएगा, कौन सा शब्द अलग लिखा हुआ है। ऐसा नहीं था बेटा ये क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं। नेक्स्ट पर पौ बारह होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? पौ बारह होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? बहुत नुकसान होना, घमंड करना, खूब लाभ होना। बेटा ये बहुत फेमस, बहुत फेमस मुहावरा है पौ बारह होना। यार मेरी तो पौ बारह हो गई। जब आप एग्जाम करके आओगे ना तो यार मैंने तो मॉक टेस्ट दिए थे, मेरी तो पौ बारह हो गई। तो वो पौ बारह तो एक प्रकार से मतलब सर ये तो खुशी हो गई, नहीं, पौ बारह को अगर हम बोले तो खूब लाभ होना, मतलब मुझे मॉक टेस्ट से खूब लाभ हुआ है, उस बात का ये अर्थ हो सकता है, खूब खूब लाभ हुआ है। तो भैया पौ बारह होना होगा, खूब लाभ होना। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं बच्चों। ये आते हैं, देखिए तीन क्वेश्चन मिलने के चांसेस है इस बार। हर बार ये पांच होते थे जब पच्चीस का पेपर होता था। ऐसा नहीं है कि इस बार तीन ही मिलेंगे, हो सकता है पांच मिल जाए और चीजें घट जाए। ऐसा भी हो सकता है कि यार मुहावरे दो आते हैं वो एक ही रह जाए तो इसको बढ़ा दे। जरूरी नहीं है कि ये तीन ही मिले, पर मेरा जो अपना आकलन है मैंने उस हिसाब से तीन दिए हैं, ठीक है। चलिए तो ये देखो इसमें हमें क्या करना होगा, ये पढ़ना होता है पैराग्राफ और लगाना होता है सही से। ईर्ष्या का दुख निष्फल हो जाता है। ईर्ष्या, ईर्ष्या समझते हो, जलन। ईर्ष्या का दुख निष्फल हो जाता है। अधिकतर तो जिस बात की ईर्ष्या होती है, अधिकतर को जिस बात की ईर्ष्या होती है वह ऐसी बात होती है, कैसी, जिस पर हमारा नहीं होता। क्या नहीं होता? हमारा वश नहीं होता, हमारा मोह नहीं होता, हमारा ध्यान नहीं होता, हमारा होश नहीं होता। यार हमारा वश में कोई चीज नहीं है ना, ऐसी बातों की हमें बहुत ईर्ष्या होती है कि यार जैसे यार इसका बेटा नौकरी क्यों लग गया, यार वो हमारे वश की बात थोड़ी है अब उसकी नौकरी छुड़वाना।
ऐसी ईर्ष्या, यही तो ईर्ष्या होती है यार, मेरा नहीं लगा उसका बेटा लग गया, फलाने का बेटा लग गया, यार वो लग गया मैं क्यों नहीं लगा, ये भी एक ईर्ष्या होती है। तो ये ऐसी अधिकतर ईर्ष्या होती है जो हमारे वश की भी बात नहीं है, ठीक है। तो फिर कहता है जब हमने अपनी ही स्थिति में अनुकूल करने का सामर्थ्य नहीं है, अपनी ही स्थिति में अनुकूल स्थानांतरण, क्रांति, विद्रोह, परिवर्तन। बेटा जो अपनी जो परिस्थिति है, हम कहें अपनी स्थिति, अपनी स्थिति को अपनी ही परिस्थिति नहीं बोला जा सकता, क्योंकि परिस्थिति तो दूसरे की होती है, पर माने पराया, तो यहाँ अपनी ही स्थिति कहेंगे। जब हमें अपनी ही स्थिति में अनुकूल परिवर्तन, यानी जैसा हम चाहते हैं सब परिवर्तन करने का सामर्थ्य नहीं है, तब हम दूसरे की, दूसरे की दुनिया में, गृहस्थी में, स्थिति में, नियति में, दूसरे की स्थिति यानी परिस्थिति में कहां तक परिवर्तन ला पाएंगे, कहां तक परिवर्तन ला पाएंगे। बहुत बढ़िया आपने पेपर किया है। और बच्चों अंत में जाते जाते कहूंगा, देखिए बहुत अच्छा पेपर कर रहे हो, आधा पेपर हो चुका है, 40 में से आपके कितने मार्क्स है अभी एक बार लिख दीजिए, और हिंदी में कितना हुआ एक्चुअल। ये बहुत यथार्थ को दिखाने वाला पेपर था हिंदी में कि ऐसा ही आएगा, ठीक है। और लास्ट में जाते जाते दो लाइन कि राह संघर्ष की जो चलता है संसार वही बदलता है, जिसने रातों से है जंग जीती सुबह सूर्य बनकर वही चमकता है। तो अब अगली क्लास आपके लेंगे नवीन सर, और बेटा जीएस के आपके 20 क्वेश्चन जिनको एग्जाम में सिर्फ 5 से 6 मिनट देनी है। हिंदी में 1-2 मिनट फालतू इसलिए क्योंकि उसके हर क्वेश्चन को पढ़ोगे आप, जीएस में हर क्वेश्चन करने वाला नहीं आएगा, इसलिए टाइम हमने कम दिया है। आइए नवीन सर, तो चलिए शुरुआत करते हैं। अब ये जीएस की क्लास लगाओ भाई, यहां पर आ गई, ठीक।
परमार्थ और निस्वार्थ दोनों ही होते हैं।
हाँ, एसएससी का क्वेश्चन आया हुआ है, एसएससी का क्वेश्चन आया है, परामर्थ और निस्वार्थ।
परमार्थ भी होता है।
हाँ ठीक है, ये है, हाँ परमार्थ ये हो गया दूसरे पर अर्थ है ना, हाँ, ठीक है। तो स्वार्थ और परमार्थ ये बिल्कुल सही बात हो सकती थी कि स्वयं मतलब अपना और पर मतलब पराया, इस वजह से शायद हो सकता था कि ये भी इसका विलोम आ सकता था। लेकिन जो एसएससी ने माना है, एसएससी में ये क्वेश्चन आया हुआ है जीडी 2019 में, उन्होंने इस स्वार्थ का निस्वार्थ माना है और बेस्ट भी निस्वार्थ है, ठीक है। उसके बाद परा परमार्थ तब लगा सकते हो अगर आपको निस्वार्थ ऑप्शन में ना मिले, ठीक है। क्लैरिटी है बच्चों। चलिए आइए नवीन सर।
पेन। जय हिंद दोस्तों, मैं नवीन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब एकदम अच्छे हैं, एकदम बेहतरीन हैं। एक बार सारे प्यारे दोस्त एक स्माइल के साथ में बताएंगे कि हम सब अच्छे हैं। और प्यारे बच्चे, मॉक टेस्ट आप लोगों के लिए आज ये शुरू हुआ और कल भी आपका ये मॉक टेस्ट होने वाला है। यानी कि आपको दो चीज़ें इसमें बताई जा रही हैं। एक तो प्यारे बच्चे कि पेपर को आप किस क्रम में करें। हालांकि हर बच्चे का अपना एक बोलते हैं ना सेफ जोन होता है कि वो किस पोर्शन को, मैथ को, रीजनिंग को किसको पहले करना चाहता है। लेकिन मॉक टेस्ट के जरिए आपको ये बताने का प्रयास हुआ है कि आप इसी ही क्रम में पेपर को भी करने का प्रयास करें तो आप एक बेहतर रिजल्ट दे पाएंगे। क्योंकि कई बार ऐसा होता है प्यारे बच्चे कि हम पूरा पेपर अटेम्प्ट नहीं कर पाते। तो सबसे जरूरी चीज तो यही है, ठीक है। और सुनना ध्यान से, मुझे मुझे जंग करनी है बेसुमार। बोलो मेरे साथ एक बार, जहां कहीं भी हो और तेज बोलो, बोलो मुझे जंग करनी है बेसुमार, मुझे नहीं चाहिए ये प्यार का बाजार। मुझे जंग करनी है बेसुमार, मुझे नहीं चाहिए ये प्यार का बाजार। हां हूं, हां हूं मैं अपने आप में मगन, क्योंकि मुझे है इस वर्दी से प्यार। तो इस वर्दी के प्यार के लिए प्यारे बच्चे आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, जीएस के पोर्शन का 20 प्रश्न आने हैं, सारे बच्चे जानते हैं। पहला क्वेश्चन है प्यारे बच्चे आप लोगों के सामने कि जब इब्न बतूता भारत में आया, क्या बोलेंगे, जब इब्न बतूता भारत में आया प्यारे बच्चे, तो उस समय दिल्ली सल्तनत का शासक कौन था? बोलेंगे एक बार। तो मोहम्मद बिन तुगलक था, अलाउद्दीन खिलजी था, इब्राहिम लोदी था या फिरोज शाह तुगलक था? क्या बोलोगे जी? मोहम्मद बिन तुगलक था भैया जी, 1325 से 1351। और ये आया कब था प्यारे बच्चे आपका, क्या बोलोगे, आया कब था? तो 1333 में आया। इसी की पुस्तक है प्यारे बच्चे रेहला। क्या बोलोगे? रेहला। इसी की विद्वता, इस ये इतना विद्वान था कि इसको मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली का काजी नियुक्त कर दिया था। और मोहम्मद बिन तुगलक का कार्यकाल बहुत इंपॉर्टेंट है, 1325 से इक्यावन, ठीक है। ये तुगलक वंश का शासक था फिरोज शाह तुगलक। इसके बाद में प्यारे बच्चे 1351 से 88 तक गद्दी पर आए, ठीक है। ये सारी चीजें आप लोगों को पता होनी चाहिए। मोहम्मद बिन तुगलक के असफल जो प्यारे बच्चे अभियान थे, चाहे वो आपका कराचिल अभियान हो, चाहे सांकेतिक मुद्रा चलाने का अभियान हो, या फिर राजधानी परिवर्तन जो उसने दिल्ली से देवगिरिया किया, वो आपको पता होना चाहिए।
यदि आकर्षण शक्ति ना हो तो निम्नलिखित में से कौन सा तरल पदार्थ के लिए लागू नहीं होगा? मतलब कोई लिक्विड है उसके लिए क्या लागू नहीं होगा? बोलेंगे एक बार। चिपचिपापन, पृष्ठ तनाव, दबाव या फिर ऊपरी दबाव। तो अगर आकर्षण शक्ति नहीं है, मतलब ग्रेविटी नहीं है, तो प्यारे बच्चे क्या चिपचिपापन नहीं होगा? बिल्कुल होगा। क्या पृष्ठ तनाव नहीं होगा? बिल्कुल होगा पृष्ठ तनाव। और क्या दबाव नहीं होगा? बिल्कुल होगा। लेकिन प्यारे बच्चे ऊपरी दबाव नहीं होगा। फिजिक्स में जिसको आप बोलते हैं आपका क्या, अपथ्रस्ट, ऊपर की तरफ दबाव, जिसको हम प्रणोद भी कहते हैं, जो गुरुत्वाकर्षण बल के विरुद्ध लगता है। और जब आकर्षण ही नहीं है तो प्यारे बच्चे गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध बल कैसे लगेगा? तो अपथ्रस्ट कभी भी नहीं लगेगा। क्या बोलेंगे? अपथ्रस्ट कभी भी नहीं लगेगा। हिमाचल प्रदेश में एक बड़ा पर्यटक आकर्षण स्थल है, कौन सा है जिसको देखने के लिए लोग बहुत जाते हैं? बोलेंगे एक बार अघिल पास है प्यारे बच्चे, या रोहतांग पास है, या चांगला पास है, या फिर मिंटका पास है। तो क्या बोलोगे? आप कहेंगे अघिल दर्रा तो भैया जी लद्दाख में है। कहां पर है ये? ये लद्दाख में है। रोहतांग पास कहां पर है प्यारे बच्चे? तो हिमाचल में है रोहतांग। एक एक दर्रा आप बता दो प्यारे बच्चे, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपकी किसी ना किसी शिफ्ट में पास से क्वेश्चन जरूर आएगा। तो क्या बोलोगे भैया? रोहतांग बोले, चाहे हमसे बोले सिपकिला, या बोले हमसे बारा लाचा। क्या बोल दे? बारा लाचा बोल दे या जोजिला बोल दे, ये सारे कहां पर हैं? या पूछ ले कुंजम, या बोल दे जालोरी। क्या बोलोगे? कुंजम बोल दे या जालोरी कह दे। तो प्यारे बच्चे ये सभी आपके कहां पर हैं? हिमाचल में हैं। चांगला कहां पर है? ये भी लद्दाख में है प्यारे बच्चे। कहां पर है? लद्दाख में है। मिंटका पास, आप सारे बच्चे जानते हो कि जो भारत है, भारत की सीमा ऊपर कहां से लगती है प्यारे बच्चे? अफगानिस्तान से, इधर चीन है, तो ये चीन, अफगानिस्तान और भारत वाला जो क्षेत्र है वहां पर मिंटका पास पड़ता है। नेक्स्ट, किस संवैधानिक संशोधन ने भारतीय संविधान में भाग नौ के नगर पालिकाएं जोड़ा गया था? वो कौन सा संविधान संशोधन था जिसके द्वारा प्यारे बच्चे नगर पालिकाओं को जोड़ा गया? क्या बोलोगे? तो वो चौहत्तरवां संविधान संशोधन था, या बयालीसवां था, या उनतालीसवां था, या प्यारे बच्चे दसवां था? क्या बोलोगे भैया जी? ये चौहत्तरवां संविधान संशोधन था। एक बार बताओ प्यारे बच्चे किस वर्ष में हुआ? बहुत पूछा जाता है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन और चौहत्तरवां संविधान संशोधन किस वर्ष में हुए थे? बयालीसवां संविधान संशोधन आपको पता होना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंदिरा गांधी इसी को बोलते हैं, क्योंकि ये किसने, इंदिरा गांधी जी ने थोप दिया था कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंदिरा, या इसी को हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम? मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी इसको हम बोलते हैं, ठीक है।
मिनी कॉन्स्टिट्यूशन, इसके द्वारा प्यारे बच्चे आपको पता होना चाहिए कि भारत में मूल कर्तव्य भाग चार ए, जिनको इक्यावन ए में हम पढ़ते हैं, जोड़े गए। फिर चाहे आर्टिकल उनतालीस ए की बात हो, चाहे आर्टिकल तैंतालीस ए की बात हो, चाहे आर्टिकल अड़तालीस ए की बात हो, चाहे आर्टिकल इक्यावन ए की बात हो, ये सभी इससे जोड़े गए। फिर हम बात करते हैं समाजवादी शब्द की बात हो चाहे प्यारे बच्चे, या फिर आपका बात हो किसकी धर्मनिरपेक्ष शब्द की, या बात हो राष्ट्र की एकता में अखंडता शब्द जुड़ने की, ये सारे बयालीसवें संविधान संशोधन से जोड़े गए थे। नेक्स्ट, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, उन्नीस सौ बानवे में हुआ था जी चौहत्तरवां, वेरी गुड। नेक्स्ट, आगे आएंगे, आगे आएंगे भैया। शारदा अधिनियम का संबंध किससे है? अनुसूचित जातियों के उत्थान से, या फिर प्यारे बच्चे अपलिफ्टमेंट ऑफ माइनॉरिटीज, यानी कि आपका जो अल्पसंख्यक हैं उनको उत्थान को लेकर के, या बाल विवाह से, या फिर महिलाओं का सशक्तिकरण। तो आपका आंसर क्या होगा प्यारे बच्चे? आप कहेंगे भैया हर विलास शारदा जी हम पढ़ चुके, इन्होंने क्या किया था बाल विवाह को रोकने के लिए? क्या बोला था? लड़कियों की जो उम्र है वो कम से कम चौदह है और लड़कों की जो उम्र है वो कम से कम प्यारे बच्चे कितनी, अठारह होनी चाहिए। उन्नीस सौ उनतीस का अधिनियम है, पारित हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में, लागू हुआ था प्यारे बच्चे कब आपका उन्नीस सौ तीस में इसको लागू कर दिया गया था। बाद में भारत सरकार ने उन्नीस सौ अठहत्तर में इसमें प्यारे बच्चे बदलाव करके लड़कियों की उम्र कम से कम अठारह वर्ष और लड़कों की उम्र कितनी इक्कीस वर्ष कर दी थी। ठीक है, तो बाल विवाह ये आपको पता होना चाहिए। उड़ीसा में निम्नलिखित में से कौन सा त्योहार मनाया जाता है? बोलेंगे भैया बहुत त्योहार पढ़े आपने। नवकलेवर अंबुवाची, अंबुवाची एक एक बच्चा बता देगा। असम के भैया कामाख्या देवी मंदिर में, चापचार कूट, मीम कूट और थाल फवांग कूट कहां पर? मिजोरम में। नामसुंग कहां का है प्यारे बच्चे? ये कहां पर मनाया जाता है? सिक्किम में मनाया जाता है। कहां पर? सिक्किम में मनाया जाता है। और नवकलेवर कहां का है? उड़ीसा। उड़ीसा का नुआखाई ना जाने कितनी शिफ्टों में पूछा जाएगा, तुम लिख लो इस बात। नुआखाई त्योहार कहां का? उड़ीसा का है। नेक्स्ट, व्यापार संतुलन बैलेंस ऑफ ट्रेड किन दोनों के बीच का अंतर है? जो बैलेंस ऑफ ट्रेड होता है प्यारे बच्चे बोलेंगे वो किन दोनों के बीच का अंतर है। और कभी भी जो ये मॉक टेस्ट आप लगा रहे हैं इसको प्यारे बच्चे कभी भी मॉक खुद को पहचानने का एक जरिया होता है। ये एक शीशा है जिसके जरिए आप ये पा सकते हैं कि यहां मेरी कमजोरी है। कभी भी मॉक को आप सिलेक्शन का आधार ऐसे ना समझे कि मेरा इतना स्कोर आया है तो मुख्य परीक्षा में इतना स्कोर होगा, नहीं।
कई बार प्यारे बच्चे ये देखा गया है कि जो मॉक होते हैं उसको कभी भी बॉर्डर लाइन को बच्चा पार ही नहीं कर पाया और फाइनल सिलेक्शन अपना ले गया, ठीक है, क्योंकि वो अपनी कमियों में सुधार करता रहा। और कई बार ऐसा देखा गया बहुत सारे बच्चे मॉक टेस्ट को पार करते रहे और अंतिम समय में वो अपना एनालिसिस करना भूल गए, वो एक सेफ जोन में चले गए और उनको परेशानी देखने को, ठीक है। तो हमेशा याद रखें। तो ये क्या होता है, देश का प्यारे बच्चे जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट है उसके बीच का अंतर होता है, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के बीच का, यानी कि आयात और निर्यात के बीच का अंतर होता है। निम्न में से कौन से कोशिकाओं को आत्मघाती बैग या आत्मघाती थैली कहते हैं? बोलेंगे आत्मघाती थैली बोलते हैं। किसको बोलते हैं? लाइसोसोम्स को बोलते हैं, राइबोसोम्स को बोलते हैं, या डिक्टोसोम्स को, या फैगोसोम्स को। क्या बोलोगे भैया जी? लाइसोसोम कहलाती है जो अंतः कोशिकीय पाचन में काम आती है। किसमें क्या करती है ये हमारे शरीर में? अंतः कोशिकाओं के अंदर का अंतः कोशिकीय पाचन का कार्य करती है और लाइसोसोम को हम बोलते हैं आत्मघाती बैग। बैरोमीटर के आविष्कारक कौन है? बोलेंगे भाई बैरोमीटर के आविष्कारक कौन है? E Torricelli, Walter Reed, William Herschel या फिर विलियम स्टैनली थे। तो बैरोमीटर के आविष्कारक कौन है प्यारे बच्चे? आंसर करके आएंगे टोरिसेली। आविष्कारक आपने फिजिक्स में पढ़े होंगे प्यारे बच्चे, विभिन्न आविष्कार आज एसएससी पूछता है, नए नए सेफ्टी लैंप पूछ लेता है, सेफ्टी पिन तक भी पूछा हुआ है एसएससी ने। तो आविष्कार बहुत इंपॉर्टेंट है, आप बगैर पढ़े ना जाएं, ठीक है। बैरोमीटर के बारे में फिजिक्स में भी आप पढ़ते हैं कि बैरोमीटर में अगर तापमान, क्या बोलते हैं, सॉरी तापमान नहीं होता, बैरोमीटर में जो रीडिंग होती है, जो पाठ्यांक होता है, वो एकाएक नीचे गिर जाए, एकदम से नीचे गिर जाए तो ये तूफान आने का संकेत है। धीरे धीरे ऊपर बढ़े तो ये साफ मौसम का, क्या बोलोगे, क्लीन वेदर का प्यारे बच्चे साइन है। नेक्स्ट, चेंचूस अनुसूचित जनजाति भारत के किस राज्य से संबंधित है? चेंचूस बोलेंगे एक बार, नागालैंड से संबंधित है। नागालैंड की तो भैया जी कुकी और अंगामी हम कभी नहीं भूलेंगे। कुकी और अंगामी बहुत पूछी जाती है, अंगामी जनजाति। तो क्या बोलोगे? चेंचूज है जी भैया, तेलंगाना बोले, आंध्र प्रदेश बोले, दोनों एक ही बात है, क्योंकि तेलंगाना आंध्रा से ही तो बना है प्यारे बच्चे। कब बना था तेलंगाना? आप कहेंगे 2014 में बना था। मेरे दोस्त I love you तो ठीक है, लेकिन I love you के साथ में गुस्सा कैसा है? क्या बोलोगे? आंध्रा की प्यारे बच्चे एक तो कोचा और एक कोंडा भी भैया जी हम याद रखेंगे, कोचा और कोंडा भी याद रखेंगे। वेस्ट बंगाल की होस और कोरा, क्या बोलोगे? होस और कोरा। केरल की कनिक्कर मत भूलना, आजकल ट्रेंड में है। क्या बोलेंगे? कनिक्कर जनजाति कहाँ की है? क्या बोलिएगा? कनिक्कर जनजाति और इरुला जनजाति कहाँ की है प्यारे बच्चे? ये हमारी केरल की है। नेक्स्ट।
1942 में महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन निम्नलिखित में से किस स्थान पर आरंभ किया गया था? 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन, तो क्या कहा था गांधी जी ने? 9 अगस्त 1925 प्यारे बच्चे, जो काकोरी एक्शन की यादें युवाओं के दिल में बसी हुई थी, उस काकोरी एक्शन की सत्रहवीं वर्षगांठ यानी कि 9 अगस्त 1942 को इसकी घोषणा हुई, 8 अगस्त को ऑपरेट हुआ। तो प्यारे बच्चे, एसएससी हमेशा इसका उत्तर 8 अगस्त 1942 मानती है। 1942 क्या बोलते हैं, कौन से अधिवेशन से भैया? मुंबई अधिवेशन से। कहां से शुरू हुआ ये? मुंबई अधिवेशन से शुरू हुआ और क्रिप्स मिशन असफल हो गया था। तो वो जो क्रिप्स मिशन भारत आया था द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीयों का सहयोग प्राप्त करने, क्रिप्स मिशन की विफलता ये भी पूछा जाता है, इसको कब शुरू किया गया था? क्रिप्स मिशन की असफलता या विफलता के बाद में इसको शुरू किया गया, ठीक है। और ये भारत छोड़ो का जो नारा है ये किसने दिया था? यूसुफ मेहर अली ने दिया था। किसने दिया था? यूसुफ मेहर अली ने दिया था ये भारत छोड़ो का नारा। मैदान कौन सा था? मैदान था प्यारे बच्चे मुंबई का ग्वालिया टैंक मैदान, जिसको हम अगस्त क्रांति मैदान के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? अगस्त क्रांति मैदान के नाम से हम जानते हैं। प्रगति मैदान दिल्ली नहीं, शिवाजी पार्क नहीं, जलियांवाला बाग नहीं, ठीक है। जलियांवाला बाग हत्याकांड, सारी घटनाएं आपको क्रम से पता होनी चाहिए। अच्छा, मुझे बताएंगे कि ये जो भारत छोड़ो आंदोलन था इसमें गांधी जी को कैद करके कहां रखा गया था और उनके साथ किसको रखा गया था? तो याद रख लेना, जो पटना जेल थी, पटना में तो राजेंद्र प्रसाद जी को रखा गया। किनको? राजेंद्र प्रसाद जी को रखा गया प्यारे बच्चे। और जो आगा खां पैलेस था पुणे में, क्या बोलोगे? आगा खां पैलेस में कौन-कौन बंदी बनाए गए? तो गांधी जी और गांधी जी के साथ में सरोजनी नायडू जी भी यहीं पर रखी गई। वो कौन सा पत्रकार था जिसने भारत छोड़ो आंदोलन को कवर किया था, यानी कवरेज दी थी इसकी? तो क्या बोलोगे भैया जी? लुई फिशर था। तो प्यारे बच्चे क्वेश्चन पूछूंगा, आंसर आना चाहिए। दांडी मार्च जिसने धरसाना सत्याग्रह 1929 और 1930 को प्यारे बच्चे क्या बोलेंगे, धरसाना सत्याग्रह 1930 को जिसने कवरेज दिया वो पत्रकार कौन था? दांडी मार्च से किस किस प्यारे बच्चे अमेरिकी पत्रकार का नाम जुड़ा हुआ है, बोलेंगे एक बार। तो आंसर आना चाहिए वेव मिलर का जी। खेल नृत्य थोड़ा का संबंध किस राज्य से है? सिक्किम से है क्या, क्या आंध्र प्रदेश से है, क्या हरियाणा से है, या फिर हिमाचल प्रदेश से होगा? बोलेंगे एक। तो क्या बोलोगे भैया? खेल नृत्य थोड़ा थोड़ा तो हिमाचल प्रदेश से होगा आपका। और हिमाचल के प्यारे बच्चे झोरा छपेली, क्या बोलते हैं इसको? छापेली भी बोलते हैं। और नाटी हम नहीं भूलेंगे, नाटी हम नहीं भूलेंगे। हरियाणा के फाग, डाफ, लूर, बहुत पूछता है एसएससी, क्या? लूर, फाग, लूर, फाग और प्यारे बच्चे आपका डाफ कभी भी नहीं भूलेंगे। आंध्रा की बात करें प्यारे बच्चे, कैसी पूड़ी? बोलो जरा कैसी पूड़ी? तो बोलोगे भैया कच्ची पूड़ी, तो उसको बोलेंगे कुची पूड़ी। बहाम कल्पम, क्या बोलोगे? बहाम कल्पम। जो अंधा है वो कच्ची पूड़ी बनाएगा, उसको पता ही नहीं चलेगा पूड़ी पकी है। वो भीम की कल्पना कर सकता है, वो धीमी सी आंच पर बनाता कच्ची पूड़ी, धीम सा। सिक्किम के प्यारे बच्चे मारूनी याकछाम, क्या बोलोगे? मारूनी याकछाम और प्यारे बच्चे आपका सिंगी छाम हम नहीं भूलेंगे, सिंगी छाम हम नहीं भूलेंगे। ठीक है, अगले पर आ जाओ भाई, नेक्स्ट है इंडिया एट रिस्क नामक पुस्तक के लेखक कौन है? India at risk Chetan Bhagat, Jaswant Singh, Gautam Chintamani या फिर विनोद राय होंगे। तो प्यारे बच्चे चेतन भगत को तो किसके लिए जाना जाता है? Three mistakes of my life, क्या बोलेंगे? Three mistakes of my life, जिस पर मूवी आपकी बनी थी कौन सी? कायपोचे। फाइव पॉइंट समवन, क्या बोलोगे? फाइव पॉइंट समवन, इस पर कौन सी प्यारे बच्चे मूवी बनी थी? थ्री इडियट्स। और अभी चर्चा में रही फोर हंड्रेड डेज, आपकी किसी शिफ्ट में जरूर पूछी। तो क्या बोलोगे? इंडिया एट रिस्क, ये जसवंत सिंह की बुक है और इन्हीं की प्यारे बच्चे बहुत चर्चित पुस्तक है डिफेंडिंग इंडिया। क्या बोलोगे? डिफेंडिंग इंडिया। क्या बोलोगे? डिफेंडिंग इंडिया। एसएससी ने इतनी बार पूछी है, बहुत बार। ठीक है, नेक्स्ट, निम्नलिखित तत्वों में से किसका गलनांक सबसे कम है? वो कौन सा तत्व है जिसका प्यारे बच्चे मेल्टिंग पॉइंट सबसे कम है? प्लेटिनम एक कठोर धातु है, कार्बन एक कठोर धातु है, कोबाल्ट एक कठोर धातु है। लॉजिक लगाओगे तो क्रिप्टॉन क्या बोलोगे? एक अक्रिय गैस है, एक अक्रिय गैस है और अक्रिय गैसों के तापमान हमेशा कम होते हैं। क्रिप्टॉन का भी माइनस वन फिफ्टी सेवन होता है। तो प्यारे बच्चे प्लेटिनम तो बहुत ही कठोर होता है, कार्बन अगर बात करें उससे भी ज्यादा कठोर है गलनांक के माध्यम से। क्या बोलोगे? पैंतीस सौ, सत्रह सौ के करीब और पंद्रह सौ के करीब होता है कोबाल्ट का। ये डिग्री सेल्सियस में टेम्परेचर है और क्रिप्टॉन हो चाहे वो आपकी जेनोन हो, आर्गन हो, ये माइनस में सौ डिग्री के आसपास सारी गल जाती है। ठीक है, नेक्स्ट, रमन मैग्सेसे पुरस्कार की शुरुआत रिक्त स्थान वर्ष में हुई थी, बोलेंगे एक। रमन मैग्सेसे जो पुरस्कार है प्यारे बच्चे, उसकी शुरुआत उन्नीस सौ बासठ में हुई, उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ सत्तावन या उन्नीस सौ पैंसठ? क्या बोलोगे? उन्नीस सौ सत्तावन में हुई। दिया पहली बार कब गया? उन्नीस सौ अट्ठावन में दिया गया। किनको मिला था प्यारे बच्चे? विनोबा भावे जी को मिला था। किनको? विनोबा, विनोबा भावे जी को मिला। किस फील्ड के लिए दिया गया था? कम्युनिटी लीडरशिप के लिए। किसके लिए? कम्युनिटी लीडरशिप के लिए, सामुदायिक नेतृत्व के लिए इनको दिया गया था। ठीक है, दूसरे कौन थे मुझे बताएंगे? नाइनटीन फिफ्टी नाइन में किसको दिया गया था? बाकी आप जानते हैं ये प्यारे बच्चे आपका फिलीपींस के तीसरे राष्ट्रपति थे रमन मैग्सेसे, और रमन मैग्सेसे की याद में इसको दिया जाता है। इसी को हम एशिया का नोबेल भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम? नोबेल ऑफ एशिया इसी को कहा जाता है। तो कोई भी पुरस्कार किस क्षेत्र में और प्यारे बच्चे उसको कब शुरू किया गया, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, तो क्या बोलोगे? सी डी देशमुख थे गवर्नमेंट सर्विसेज के लिए, इनको प्यारे बच्चे किसके लिए? सी डी देशमुख को शासकीय सेवा के लिए, किसके लिए? शासकीय सेवा के लिए दिया गया था। लक्ष्य सेन निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? लक्ष्य सेन का संबंध किस खेल से है? तो बास्केटबॉल से रिलेट करते हैं, लॉन टेनिस से, टेबल टेनिस से या फिर बैडमिंटन से। मैंने बोला ना अभी प्यारे बच्चे याद रख लेना, एक तो जो खिलाड़ी कॉमनवेल्थ में गए, किसमें गए? कॉमनवेल्थ में पार्टिसिपेट करने गए, और साथ में जिनको अर्जुन अवार्ड मिला, ये सारे खिलाड़ी आपको पता होने चाहिए कि उनका संबंध किस खेल से है। पेपर अधूरा नहीं जाएगा, ये क्वेश्चन पूछे चाहिए। ठीक है, इतनी बात जरूर याद रख लेना। तो किससे है इनका संबंध? बैडमिंटन से। अच्छा, अभी बहुत चर्चा में रहे शरत अंचत कमल, जिनको आपका प्यारे बच्चे सबसे बड़ा खेल अवार्ड मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार भी दिया गया, इनका संबंध किस खेल से है? शरत अंचत कमल, क्या बोलोगे? Table tennis. एक सात्विक और चिराग बहुत चर्चा में रहे, सात्विक और चिराग ये प्यारे बच्चे किस खेल से संबंध रखते हैं? तो क्या बोलोगे? बैडमिंटन से संबंध रखते हैं। किससे? बैडमिंटन से। मैं कुछ खिलाड़ी पूछ रहा हूं, मुझे बताना। अंचिता सेउली का संबंध किस खेल से है? क्या बोलेंगे? अंचिता सेउली का संबंध किस खेल से भैया जी है? ठीक है, भाविना पटेल बताओ, और इन्हीं में से क्वेश्चन आपको चांसेस हैं कि किसी ना किसी सेट में जरूर मिलेगा। नवीन कुमार हाल ही में चर्चा में रहे खिलाड़ी, नवीन कुमार का संबंध, या मैं पूछूं निकहत जरीन का, जिनको निखत जरीन भी बोलते हैं, निकहत जरीन का संबंध किस खेल से है? और प्यारे बच्चे एक इसमें थे आपका एल्डहोस पाउल, इनका संबंध किस खेल से है? बोलेंगे एक। तो अंचिता सेवली किससे? वेट लिफ्टिंग से। भाविना पटेल प्यारे बच्चे टेबल टेनिस, नवीन कुमार कुश्ती से, निकहत जरीन बॉक्सिंग से, और एल्डहोस पाल आपके ट्रिपल जंप से। किससे? ट्रिपल जंप से इनका संबंध है। किससे? ट्रिपल जंप से। नेक्स्ट।
2024 तक चंद्रमा पर पहली महिला और अगले पुरुष को उतारने के लिए नासा के कार्यक्रम का क्या नाम है? आप जानते हैं, पहले तो एडविन एल्ड्रिन और बज, आपका एडविन एल्ड्रिन नहीं, उनको बोलते बज एल्ड्रिन और नील आर्मस्ट्रांग, वो जा चुके थे आपका अपोलो मिशन के द्वारा। अब हम बात कर रहे हैं प्यारे बच्चे 2024 में पहली महिला और एक अश्वेत पुरुष को लेकर के जा रहा है नासा, उस मिशन का क्या नाम है? आर्टेमिस। क्या बोलोगे? आर्टेमिस मिशन का नाम है। शुभम कुमार, बहुत बढ़िया, रेखा मौर्य, रवि यादव, गुलशन वर्मा। ठीक है, नेक्स्ट आगे आएंगे। 2 से 5 फरवरी 2023 तक राष्ट्रीय शीतकालीन खेलों की मेजबानी कौन सा राज्य, कौन सा राज्य करेगा? अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम या फिर उत्तराखंड करेगा? क्या बोल रहा है? शीतकालीन, राष्ट्रीय शीतकालीन। तो प्यारे बच्चे आपका आंसर आएगा उत्तराखंड करेगा। कौन? उत्तराखंड करेगा। पहले तो 2020 में हुए थे ये, पहले ये 2020 में हुए थे प्यारे बच्चे, जम्मू और कश्मीर में, कहां पर आपका? गुलमर्ग में। कहां पर? गुलमर्ग में हुए थे। नेक्स्ट, भारत भाग्य विधाता उत्सव 2022 कहां मनाया गया है? भारत भाग्य विधाता उत्सव 2022 करंट अफेयर्स का बहुत शानदार सा क्वेश्चन। चंडीगढ़, लद्दाख, असम या फिर नई दिल्ली में मनाया गया है? तो क्या आंसर बोलोगे भैया? नई दिल्ली में। चंडीगढ़ में मनाया गया था आपका अभी रिसेंट में रोज फेस्टिवल। क्या बोलोगे? रोज फेस्टिवल। ठीक है, लद्दाख की अगर हम बात करते हैं प्यारे बच्चे, यहाँ तो लोसर मनाया जाता है। असम में अभी हाल ही में बैठ उत्सव मनाया गया था। कौन सा? बैठ उत्सव, ये रिसेंट के हैं। नई दिल्ली में स्वर सम्राट फेस्टिवल, क्या बोलोगे? नई दिल्ली में मनाया गया था स्वर सम्राट फेस्टिवल अभी रिसेंट में एकदम। ठीक है, खादी उत्सव कहाँ मनाया गया था अभी रिसेंट में बताएंगे। हाल ही में खादी उत्सव प्यारे बच्चे कहां पर मनाया गया था? तो याद रख लेना अहमदाबाद में मनाया गया था। कहां पर? अहमदाबाद में मनाया गया था। अगर मैं पूछूं आपसे भारत रंग महोत्सव कहां पर मनाया गया? भारत रंग महोत्सव प्यारे बच्चे, एक तो ये आपको याद रख लेना और एक दूसरा सरस फूड फेस्टिवल। क्या बोलोगे? सरस फूड फेस्टिवल ये कहां पर मनाया गया? तो सरस फूड फेस्टिवल प्यारे बच्चे ये भी नई दिल्ली का है और भारत रंग महोत्सव ये कहाँ का है? ये प्यारे बच्चे आपका महाराष्ट्र का है। कहाँ का है? ये महाराष्ट्र का है। और अंतिम प्रश्न है प्यारे बच्चे जीएस का, किस राज्य सरकार ने 10वीं से 12वीं तक के कक्षा के विद्यार्थियों को मुफ्त टैबलेट देने के लिए ई अधिगम, क्या ई अधिगम आपका योजना को शुरू किया है? तो एमपी, हरियाणा, छत्तीसगढ़ या फिर पश्चिम बंगाल। तो याद रख लेना प्यारे बच्चे, ये हरियाणा ने शुरू किया है और हरियाणा की एक चिराग योजना आपको पता होनी चाहिए। क्या बोलोगे? जो आपका बैच रहा है तो चिराग योजना पेपर में आ जाए, या फिर प्यारे बच्चे रूफ टॉप जो सोलर प्लांट लगाए गए हैं वो कहां पर आपके लगाए गए हैं? आप कहेंगे भैया जी ये भी हरियाणा में लगाए गए।
एक बार जीएस का स्कोर बता देंगे प्यारे बच्चे, लगभग आप लोगों के सामने 60 क्वेश्चन हो चुके हैं, कितने स्कोर पर टोटल पहुंच चुके हो, और ये वैल्यूएशन करना कि किस टॉपिक से क्वेश्चन नहीं बन रहे हैं, हालांकि उसका समय नहीं है, फिर भी ऐसा तो नहीं है कि आप पुस्तकें बंद कर दोगे, तो एटलीस्ट आप उनको एक बार देख लेना प्यारे बच्चे। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत गजब। कोई कोई 18 लिख रहा है भैया, 18 मत लिखो प्लीज। चलो 15 15 20 बटे 20, 20 में से 4 जो बता रहा है इसका ठीक सा स्कोर लगना। <laughs> तो मेहनत करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए प्यारे बच्चे। अभी आप लोगों के लिए मैथ के क्वेश्चन होंगे, राहुल तेवतिया सर अपने अंदाज में डांस करते हुए हैं, आप लोगों के लिए बहुत खुशी से एंट्री कर रहे हैं। तो 20 क्वेश्चन बहुत ध्यान से आप बनाएंगे, एक अच्छा स्कोर करेंगे। Thank you, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत, जय मां सरस्वती। Thank you.
हेलो बच्चे नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत करता हूं बच्चे आपके अपने परिवार Rojgar with Ankit में। तो आप लोगों का हिंदी का हो चुका है बच्चे, रीजनिंग का हो चुका है और जीएस का हो चुका है। तो मैथ के 20 क्वेश्चन लेके मैं आप लोगों के सामने आया और बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन रखने की कोशिश है कि शायद ही मतलब इससे ऊपर जो है वो एग्जामिनर सोच पाए, मतलब ऐसा ही कुछ एग्जामिनर सोच। तो एक बार आप लोग बेहतर तैयारी कर चुके हैं, बस आप लोगों को ये दिखाने की, इम्प्लीमेंट करने का समय बच्चे आ चुका है। 10 तारीख से आप लोगों का एग्जाम है, तो सबसे पहले बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, एक शानदार तरीके से आप लोग पेपर कर रहे हो। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए दोस्त मैं पहले क्वेश्चन की तरफ चलता हूँ। अगर आज के पहले क्वेश्चन की बात करता हूँ तो मेरे साथी आज का पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये रहा।
आज का पहला क्वेश्चन दोस्त ये रहा आप लोगों के सामने, यहाँ रूट एक्स लिखा हुआ है मेरे दोस्त, root x plus one upon x जो है वो थ्री दिया हुआ है, तो आपसे x cube plus one upon x cube की वैल्यू तो एक बार सभी दोस्त बताएंगे क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। तो बच्चे एक बार अगर आप स्क्वायर करते हैं तो यहां से स्क्वायर करने के बाद क्या ये x plus one upon x बन जाएगा। और स्क्वायर करने का तरीका बताया होगा कि जस्ट इसका स्क्वायर करके उसमें से दो आप लोग घटा देंगे तो क्या ये बच्चे आप लोगों के सामने सात बन जाएगा। बहुत अच्छी बात है, लेकिन हमें जरूरत है x cube plus one upon x cube की, यानी हमें दोस्त घन करना होगा, हमें क्यूब करना होगा। और क्यूब करने का तरीका ये कहता है कि आप इस संख्या का क्यूब कर दो और उसमें से इसका तीन गुना घटा दो, तो सात का तीन गुना इक्कीस होता है। ये 343 में से 321 जाएगा तो बच्चे 322 इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, यानी कि option number C is the correct answer. तो केवल उनचास परसेंट लोगों ने जो है वो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही जवाब दिया। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं दोस्त क्वेश्चन नंबर दो की तरफ। फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर दो आप लोगों के सामने है साथी, जल्दी से बताएंगे क्या होगा इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन ने कहा है एक दस अंकों की संख्या आप लोगों को दी हुई है, छियालीस सात सौ नवासी दिया हुआ है मेरे साथी, और आगे दिया हुआ है एक्स पांच सौ इकतीस वाई आप लोगों को दिया हुआ है, और आप लोगों से कहा है ये बहत्तर से विभाजित होता है। तो बहत्तर से विभाजिता का नियम आप लोग जानते होंगे कि संख्या को नौ और आठ दोनों से डिवाइड होना होगा। अगर आठ का डिविजिबिलिटी रूल मैं आप लोगों से पूछूं तो बाद के तीन अंकों को बच्चे आठ से कटना होगा, तो आपने कहा आठ तिया चौबीस हो जाएगा, कितना बचेगा, सात बचेगा। तो सात के आगे क्या लगा दूं कि ये आठ से डिवाइड हो जाए, तो आप कहेंगे सात के आगे दो लगाना पड़ेगा। मतलब y की जगह जब आप दो पुट करोगे तब बाद की तीन संख्या जो है वो आठ से डिवाइड होंगी। नौ से डिविजिबिलिटी रूल क्या कहता है, नौ से डिविजिबिलिटी रूल ये कहता है अंकों का योग देख लो, तो बच्चा नौ तो कट ही जाएगा, छह और चार दस और आठ अट्ठारह कट जाएगा, सात और दो नौ कट जाएगा, पांच और तीन आठ और एक नौ कट जाएगा। यानी x की जगह x की जगह जीरो भी रखें तो भी नौ से डिवाइड हो जाएगा। लेकिन उसने कहा है x के सबसे बड़े मान के लिए, क्या मैं x का सबसे बड़ा मान जो है बच्चे वो नौ रख सकता हूं? भाई नौ तो नौ से डिवाइड होगा ही होगा, यानी x की वैल्यू नौ आ चुकी है और y की वैल्यू जो है वो दो आ चुकी। हो गया क्वेश्चन। नौ दूनी अठारह हो जाएंगे प्लस पांच दूनी दस हो जाएंगे, तो सवाल का जवाब कितना आ जाएगा, आप लोग कहोगे अट्ठाईस इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा।
क्या हो जाएगा साथी? 28 इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर तीन आप लोगों के सामने है, जल्दी से बताएंगे क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन ने क्या कहा है? क्वेश्चन ने बच्चे जब भी ऐसे क्वेश्चन आप लोगों को दिखाई दें तो आप लोग जानते हैं ऐसे क्वेश्चन को हमेशा पीछे से सॉल्व करना होता है। तो 36 का वर्गमूल क्या हो जाएगा? 6 हो जाएगा। 250 और 6 256 का वर्गमूल जो है वो 16 हो जाएगा। 1280 और 16 1296 का वर्गमूल आप लोग जानते हैं 36 हो जाएगा। और 540 और 36 576 का वर्गमूल 24 हो जाएगा। और 4600 और 24 जोड़ के 4624 का वर्गमूल जो होता है वो मेरे दोस्त 68 होता है। आप लोग वैसे भी देख सकते हैं इकाई का अंक 4 है तो इसके पीछे तो 4 नहीं आएगा ना, इसका वर्ग करने के बाद 4 आएगा। जबकि 70 का वर्ग उनचास सौ होता है तो 72 का वर्ग तो उनचास सौ से ज्यादा ही होगा, तो इसका वर्ग जो हो जाएगा बच्चे वो वर्गमूल 68 हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी क्या होगा इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ। फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर चार आप लोगों के सामने है, क्या कहा है क्वेश्चन ने? दो संख्याओं का महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक आप लोगों को दिया हुआ है। यदि एक संख्या दूसरी संख्या से 50% अधिक है, 50% अधिक होने का मतलब क्या है मेरे दोस्त? 50% अधिक होने का मतलब है अगर पहली संख्या 2a है तो दूसरी संख्या क्या हो जाएगी? 3a हो जाएगी। भाई 2a अगर शुरुआती संख्या है तो एक ज्यादा, क्या दूसरी संख्या जो है वो 3a हो जाएगी? बहुत सुंदर। उसने कहा है मैं से भी आप लोगों को दिया है, लेसे भी आप लोगों को दिया है, आप लोगों से छोटी संख्या पूछिए। आप लोग एक बात जानते होंगे, जब लेसे में से आप लोगों ने पढ़ा होगा तो इस प्रॉपर्टी के बिना आप लोग आगे नहीं बढ़े होंगे कि अगर एलसीएम की गुणा एचसीएफ में करोगे तो वो बराबर आएगा पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या के। तो एलसीएम कितना दिया हुआ है दोस्त? एलसीएम 120 दिया हुआ है। एचसीएफ कितना दिया हुआ है? 20 दिया हुआ है। दोनों संख्याओं की गुणा करेंगे तो ये सिक्स ए स्क्वायर हो जाएगा। भाई दोनों की गुणा करनी है, यहां से छह से काटेंगे तो छह दूनी बारह, जीरो हो जाएगा। इधर स्क्वायर है तो बच्चा इधर जो है वो स्क्वायर रूट लग जाएगा। तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चे? 400 का वर्गमूल जो होता है वो 20 निकल के आ जाएगा, या 400 का वर्गमूल जो है वो 20 निकल के आ जाएगा। इतना बवाल करने की जरूरत नहीं थी, थोड़ा सा देखना। तो उसने छोटी संख्या पूछी है तो छोटी संख्या तो हमने टू ए मानी है, तो 20 दूनी 40 इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। ठीक है, वैसे भी अगर मैं इस क्वेश्चन को डायरेक्टली क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करूं तो समझना।
उसने कहा है पहली संख्या जो है, यहां देखिए आप लोग, यदि एक संख्या दूसरी संख्या से 50 परसेंट ज्यादा है, एक संख्या 100 मान लो तो दूसरी संख्या 150 हो जाएगी। जब रेशो निकालोगे तो बच्चा 50 दूनी 100 और 50 तिया 150, या दोनों संख्याओं का रेशो आपके सामने आ चुका है। और उसने कहा है मैसे जो है वो 20 दिया हुआ है, तो अगर मैसे की संख्या अनुपात में कर देते हैं तो संख्या निकल के आ जाती है। तो 20 दूनी पहली संख्या 40 हो जाएगी और 20 तिया 60 दूसरी संख्या हो जाएगी। तो आप लोग इस तरीके से जाएंगे। अगर वो तरीका तब बताया है, अगर बढ़ गए उस तरीके पे तो बच्चा उस तरीके से भी आंसर आना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पांच, सरलीकरण का क्वेश्चन है दोस्त। फटाफट मुझे बताएंगे क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर पांच आप लोगों के सामने है। <clears throat> देखिए थोड़ा सा ध्यान से, अगर मैं यहां से देखूं तो बच्चे सरलीकरण में अगर ये बार लगा हुआ है तो सबसे पहले हमें इस बार को सॉल्व करना होता है। तो अगर यहां से देखूं तो आठ और तीन कितना हो गया, ग्यारह हो गया। अट्ठारह में से ग्यारह जाएगा तो दोस्त कितना बचेगा, सात बच जाएगा। चौदह में से सात जाएगा तो दोस्त सात बचेगा। और सोलह सत्ते कितने बचे, यहां पे कुछ मिसप्रिंट है, यहां पे कुछ ना कुछ मिसप्रिंट दिया हुआ है। देखो अगर यहां से मैं चीजें समझता हूं तो इस क्वेश्चन को करता हूं, आठ और तीन ग्यारह होगा, सबसे पहले हमें ये सॉल्व करना होगा। अट्ठारह में से ग्यारह जाएंगे तो सात बचेगा, चौदह में से सात जाएंगे तो सात बचेगा बच्चे, और सात की गुणा सोलह में करेंगे, या तो यहां कोई साइन लगा हुआ है बीच में, सोलह की गुणा सात में करेंगे एक सौ बारह होगा, और पच्चीस में से एक सौ बारह जाएगा तो आप लोग देख सकते हैं बारह में से पांच गया सात बचेगा, दस में से दो गया माइनस के सतासी इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। माइनस के सतासी इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाए, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर छह आप लोगों के सामने है, फटाफट से क्वेश्चन को पढ़िए और जवाब दीजिए कि क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर छह, क्वेश्चन ने क्या कहा है, यदि 35 संख्याओं का औसत जो है वो आप लोगों को 22 दिया हुआ है। 35 संख्याओं का औसत कितना दिया हुआ है दोस्त, 22 दिया हुआ है, और औसत में अगर संख्या की गुणा कर देते हैं तो योग आ जाएगा। 35 दूनी 70 को जीरो हासिल सात, पैंतीस दूनी 70 और सात सतहत्तर हो जाए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। पहली सत्रह संख्याओं का औसत जो है वो 19 है। पहली सत्रह संख्याओं का औसत 19 दिया हुआ है तो औसत में सत्रह की गुणा कर देते हैं। सत्रह निम्मा एक सौ तिरपन को तीन हासिल पंद्रह, सत्रह एकम सत्रह और पंद्रह बत्तीस हो जाए।
अंतिम सत्रह संख्याओं का औसत जो है वो बीस है मेरे दोस्त। अंतिम सत्रह संख्याओं का औसत कितना है? बीस दिया हुआ है, तो बीस में संख्या की गुणा कर देंगे तो योग निकल के आ जाएगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि इन चौंतीस संख्याओं का योग कितना रहा होगा तो आप कहेंगे दोनों को जोड़ दो, तो आप कहेंगे बच्चा छह सौ तिरसठ रहा होगा। अगर पैंतीस संख्याओं को जोड़ के सात सौ सत्तर आता है और चौंतीस संख्याओं को जोड़ के छह सौ तिरसठ आता है तो अठारहवीं संख्या क्या रही होगी दोस्त? तो आप इसमें से इसको घटा दो जस्ट, दस में से तीन गया सात बचेगा और छह में से छह गया जीरो बचेगा और सात में से छह गया तो एक बचेगा। यानी क्वेश्चन का जवाब क्या हो जाएगा? एक सौ सात इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं बच्चे। क्वेश्चन नंबर सात आप लोगों के सामने है, फटाफट बताइए। रेशो का क्वेश्चन है, सिक्के वाला क्वेश्चन है, जल्दी से मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर सात, क्वेश्चन ने क्या कहा है? एक बैग में दस रुपए, पांच रुपए और दो रुपए के नोट दिए हुए। बच्चा दस रुपए के नोट दिए हुए हैं, पांच रुपए के नोट दिए हुए हैं और दो रुपए के नोट आप लोगों को दिए हुए, ठीक है। उन नोटों का अनुपात जो दिया हुआ है वो दस पांच दो के अनुपात में बच्चा ये नोट आप लोगों को दिए हुए हैं। बैग में पांच रुपए के नोटों का कुल मूल्य जो है वो दो रुपए के नोटों की तुलना में चौरासी अधिक है। मेरे दोस्त बात को समझिएगा, अगर दस रुपए के दस नोट हैं तो टोटल सौ रुपए होंगे, अगर पांच रुपए के पांच नोट हैं तो टोटल पच्चीस रुपए होंगे, अगर दो रुपए के दो नोट हैं तो टोटल चार रुपए होंगे। यदि मैं पांच रुपए का मूल्य और दो रुपए के मूल्य का अंतर निकालूं तो आप कहेंगे इक्कीस अंतर है। उसने कहा नोटों की तुलना में चौरासी रुपए अधिक है, तो मेरे हिसाब से इक्कीस अधिक है, तो क्या एक पार्ट की वैल्यू जो आएगी वो चार निकल के आ जाएगी। उसने पूछा है बैग में दस रुपयों के नोटों का कुल मूल्य कितना है, यानी वो सौ की वैल्यू आपसे पूछना चाह रहा है। अगर एक की वैल्यू चार है दोस्त तो सौ की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो आप लोगों का जवाब होगा चार सौ इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। यानी दस रुपए के नोटों की संख्या जो मूल्य जो है वो कितना निकल के आ जाएगा, तो आप कहेंगे चार सौ इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आठ आप लोगों के सामने, फटाफट से बताइए दोस्त क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर आठ आप लोगों के सामने है साथी। क्वेश्चन ने कहा है चौबीस और डेढ़ सौ के बीच मध्यानुपाती। मध्यानुपाती कैसे निकालते हैं? दोनों संख्याओं की गुणा करके बच्चा उसका वर्गमूल निकाल देंगे तो क्या ये मध्यानुपाती हो जाएगा? ये हो गया।
और 12 तथा छह रूट पांच के बीच तृतीयानुपाती। बच्चे अगर मैं आपसे कहूं कि इन दोनों संख्याओं का तृतीयानुपाती निकाल दीजिए तो आप कहेंगे बाद की संख्या का वर्ग करो, छह का वर्ग करोगे 36 आएगा, रूट पांच का वर्ग करोगे पांच आएगा। बाद की संख्या का वर्ग करके अगर आप पहले से विभाजित कर दोगे तो क्या ये तृतीयानुपाती निकल के आ जाएगा? तो तृतीयानुपाती जो है वो पंद्रह निकल के आ चुका है। बच्चे दोनों का रेशो आप लोगों से पूछा, दोनों का रेशो जस्ट आप लोगों से पूछा है, समझिएगा थोड़ा ध्यान से। अगर मैं आपसे ये कहता हूं कि इस 24 को कैसे लिखोगे तो आप कहोगे इस 24 को लिखने का तरीका है चार तिया बारह और दूनी चौबीस हो जाएगा। मैं कहूं इस डेढ़ सौ को तो आप कहेंगे पच्चीस तिया पिछहत्तर दूनी डेढ़ सौ हो। बहुत बढ़िया, ये बहुत बढ़िया तरीका है बच्चे वर्गमूल निकालने का। नीचे पंद्रह दिया हुआ है, चार का वर्गमूल दो होता है, दो तीन का वर्गमूल जो होगा एक तीन हो जाएगा, इन दो दो का वर्गमूल जो होगा एक दो हो जाएगा और 25 का वर्गमूल जो होगा वो पांच हो जाएगा और नीचे क्या है बेटा पंद्रह दिया हुआ है। तो आप लोग कहेंगे पांच तिया पंद्रह से पंद्रह कट जाएगा, तो क्या इनका रेशो जो निकल के आ जाएगा वो चार एक आ जाएगा? क्या इनका रेशो जो निकल के आ जाएगा वो चार एक आ जाएगा? तो एक बेहतरीन सा क्वेश्चन था। अगर दो संख्याओं का मध्यानुपाती आपसे पूछा जाता है तो जस्ट दोनों की गुणा करके आप लोग वर्गमूल निकाल लेंगे। अगर तृतीयानुपाती आप लोगों से पूछा जाता है तो बाद वाली संख्या का वर्ग करके पहले से भाग कर अगर चतुर्थ अनुपाती आप लोगों से पूछा जाता है तो बाद की दो संख्याओं की गुणा पहले से भाग ये चतुर्थ अनुपाती होता है और पहले दो की गुणा करके बाद के से भाग ये प्रथमानुपाती होता है। ठीक है, ये चारों बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे, यहां से क्वेश्चन बन रहे हैं तमाम। चलिए ये रहा आप लोगों के सामने अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ आपके सामने है। जल्दी से बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का। बिल्कुल सही क्वेश्चन ने कहा है कि एक शहर की जनसंख्या पहले वर्ष जो है वो 30 परसेंट बढ़ी और अगले वर्ष जो है वो 15 परसेंट कम हो गई मेरे दोस्त। ठीक है, बहुत बढ़िया। अगर पहले वर्ष 30 परसेंट बढ़ती है, पहले वर्ष तीन पर तीस परसेंट बढ़ती है तो इसका मतलब क्या है? क्या इसका मतलब यह है कि 10 से जनसंख्या जो है वो 13 हो गई होगी? बहुत बढ़िया। अगले वर्ष 15 परसेंट कम हो जाती है तो 15 परसेंट का मतलब क्या है? 15 परसेंट की जो फ्रैक्शन होती है वो तीन बटे बीस होती है। तो आप लोग कहेंगे 20 से जो है वो 17 हो गई हो, कम हुई है तो 17 हो गई होगी। यानी अगर दो वर्ष पहले जनसंख्या 200 रही होगी तो अब जो है जनसंख्या वर्तमान में जनसंख्या 13 गुणा 17 हो गई।
अब उसने कहा क्या है? उसने कहा यदि वर्तमान जनसंख्या 11050 है तो वर्तमान में जनसंख्या उसने कितनी दी है? 11050 उसने जनसंख्या दी है बच्चे। तो तेरह से काटेंगे, तेरह अट्ठे एक सौ चार, तेरह पंजे पैंसठ हो जाएगा। सत्रह से काटेंगे, सत्रह पंजे पिचासी हो जाएगा। क्या एक पार्ट की वैल्यू जो है वो पचास आ जाएगी? अगर एक पार्ट की वैल्यू 50 आ चुकी है तो दो साल पहले की वो जनसंख्या आपसे पूछना चाह रहा है तो दो साल पहले की जनसंख्या जो रही होगी वो दस हजार रही। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बहत्तर परसेंट लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर दस की तरफ चलते हैं दोस्त, फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर दस आप लोगों के सामने है, जल्दी से बताएंगे क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन ने कहा है किसी वस्तु को 720 रुपए में बेचने पर अर्जित लाभ उसी वस्तु को 360 रुपए में बेचने पर हुई हानि का आधा है। जब बच्चे क्वेश्चन के अंदर आप लोगों को दो विक्रय मूल्य दिए हुए हो, पहला विक्रय मूल्य 720 है और दूसरा विक्रय मूल्य जो है वो 360 है। तो जब वो वस्तु को 720 रुपए में बेचता है तो वस्तु पर मेरे दोस्त लाभ होता है, लाभ होता है, तो इससे कहीं क्रय मूल्य कम होगा, ठीक है। जब वो वस्तु को 360 रुपए की बेचता है तो इस पर हानि होती है, तो इससे ज्यादा कहीं क्रय मूल्य होगा। उसने एक बात बोली है, उस चीज को समझिए। उसने कहा उसी वस्तु को 360 में बेचने पर हुई हानि का आधा है, यानी हानि जितनी भी यहां होती है उसका आधा जो है यहां लाभ होता है। तो अगर हानि 2x की मान लूं तो लाभ क्या x का हो जाएगा। बस कुछ नहीं करना, इस विक्रय मूल्य में से इस लाभ को घटा दोगे तो क्रय मूल्य आपके सामने आ जाएगा। इस विक्रय मूल्य में हानि को जोड़ दोगे तो क्रय मूल्य आपके सामने आ जाएगा। बच्चा इन दोनों को इधर जाएगा जुड़ जाएगा, तीन एक्स हो जाएगा और 720 में से 360 जाएगा तो 12 में से 6 गए 6, 360 ही बच जाएगा। तो क्या x की वैल्यू जो है वो 120 आ चुकी। अगर x की वैल्यू 120 आ चुकी है तो हानि कितने की हो गई होगी, 240 की हो गई होगी। अगर बच्चे विक्रय मूल्य में हानि को जोड़ दिया जाता है तो क्रय मूल्य आ जाता है और उसने वस्तु का क्रय मूल्य ही आपसे पूछा। तो क्या मैं इन दोनों को जोड़ दूं, 360 और 240 को अगर मैं जोड़ूंगा तो मेरे दोस्त 600 इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। 600 इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। ऊपर करना एक बार, ऊपर ऊपर, बस बस नीचे।
हाँ बच्चे दोनों को जोड़ के डिवीजन तब करते हैं, दोनों को जोड़ के डिवीजन तब करते हैं जब जितना लाभ हुआ हो उतनी हानि हुई हो। जितना लाभ हुआ है उतनी ही हानि हुई है तो दोनों को जोड़ के जस्ट आधा कर देते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह आप लोगों के सामने है, फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का। बिल्कुल क्वेश्चन ने कहा है साढ़े बारह परसेंट की छूट देने के बाद कोई दुकानदार किसी बैग पर पच्चीस परसेंट का लाभ कमाता है, तो उसने बैग का अंकित मूल्य उसके लागत मूल्य से कितना प्रतिशत अधिक अंकित किया होगा। ठीक है, समझिए, जब बच्चे क्वेश्चन के अंदर जो है, क्वेश्चन के अंदर क्रय मूल्य और एमआरपी में यानी कि अंकित मूल्य और क्रय मूल्य में आप लोगों से रिलेशन पूछा जाए तो मैंने भी आप लोगों को बताया था बुक सॉल्यूशन कराते समय, और दीपक सर ने भी आप लोगों को पढ़ाया होगा कि जब भी इन दोनों में रिलेशन पूछा जाता है तो ये रिलेशन होता है। ठीक है, सौ माइनस छूट प्रतिशत और ये है बच्चा सौ प्लस लाभ प्रतिशत। सुनिएगा थोड़ा, अगर मैं छूट की बात करूं तो साढ़े बारह घटाऊंगा तो कितना आएगा, सौ में से साढ़े बारह जाएगा तो साढ़े सतासी बचेगा, और पच्चीस परसेंट का लाभ सौ में पच्चीस जोड़ूंगा तो एक सौ पच्चीस आ जाएगा। पॉइंट हटाऊंगा जीरो बढ़ाऊंगा, पच्चीस तिया पिछहत्तर, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस होगा, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस जीरो हो जाएगा, पांच सत्ते पैंतीस होगा, पांच ढाई पचास होगा। अब उसने कहा क्या है, उसने कहा है बैग का अंकित मूल्य उसके क्रय मूल्य से कितने प्रतिशत ज्यादा है, तो आप कहेंगे कितना ज्यादा है, तो आप कहेंगे तीन ज्यादा है। किससे ज्यादा है, क्रय मूल्य से ज्यादा है, तो सौ से कितना हो जाएगा, तो सौ से कितना हो जाएगा, यानी तीन सौ बटे सात हो जाएगा। सात चौक अट्ठाईस होगा, दो बचेगा, सात दूनी चौदह, छह बचेगा, सात अट्ठे छप्पन, यानी कि तैतालीस परसेंट इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, तैतालीस परसेंट इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर बारह को एक बार देखते हैं बच्चा, क्या दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर बारह में। फटाफट से देखिए इस क्वेश्चन को और जवाब दीजिए कि क्या होगा इस क्वेश्चन का। बिल्कुल क्वेश्चन ने कहा है साधारण ब्याज पर, साधारण ब्याज पर बच्चे किसी वार्षिक ब्याज दर से तैतालीस सौ की एक राशि दो वर्ष में बढ़कर छियालीस सौ चवालीस हो जाती। मेरे दोस्त समझना, तैतालीस सौ रुपए की एक राशि जो है कितनी हो गई बढ़ के, तो आप कहेंगे छियालीस सौ चवालीस हो गई। तो बस यहीं से एक बार देख लीजिए, साधारण ब्याज दर दी तो क्या तैतालीस सौ बढ़ के कितनी हो गई, छियालीस सौ चवालीस हो गई। अच्छा ये राशि कितने वर्ष में हुई है, तो आप कहेंगे दो वर्ष में दे रखा है, यही तो दे रखा है। अच्छा मैं ब्याज पूछूं तो आप ब्याज कितना बताएंगे दो साल में, तो छह सौ चवालीस में से तीन सौ जाएंगे तो तीन सौ चवालीस बचेगा। अगर दो साल का ब्याज इतना है तो एक साल का ब्याज कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे एक सौ बहत्तर रुपए हो जाएगा।
अगर मैं आप लोगों से, अगर मैं आप लोगों से बच्चा ब्याज की दर पूछूं तो आप कहेंगे एक सौ बहत्तर रुपए ब्याज लगता है। कितने रुपए पर लगता है? तैतालीस सौ पर लगता है, तो सौ पर कितना? यहां से आप लोगों की ब्याज दर कितनी आ जाएगी बच्चा? तैतालीस चौक एक सौ बहत्तर होती, क्या यही आ जाएगी? यानी ब्याज की जो दर थी वो चार परसेंट आप लोगों को दी हुई। अब उसने कहा क्या है, कौन सी राशि साधारण ब्याज दर द्वारा इसी ब्याज दर पर पांच वर्ष में बढ़कर इतनी हो जाए। अच्छा एक बात मुझे बताओ, एक साल की ब्याज दर कितनी आई है? चार परसेंट आई है, तो पांच साल की ब्याज दर कितनी हो जाएगी? एक सौ बीस परसेंट हो जाएगी। कितनी हो जाएगी दोस्त? बीस परसेंट हो जाएगी। यानी बीस परसेंट मुझे ब्याज चाहिए। सौ परसेंट अगर मूलधन है तो बीस परसेंट ब्याज लग के क्या वो राशि पांच साल में एक सौ बीस परसेंट हो जाएगी? उसने कहा है दस हजार एक सौ चार हो जाती है। दस हजार एक सौ चार हो जाती है तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी होगी? दस हजार एक सौ चार बटे एक सौ बीस हो। तो उसने मूलधन पूछा है तो वो आपसे सौ परसेंट की वैल्यू पूछ रहा है, वो आपसे बच्चे सौ परसेंट की वैल्यू पूछना है। तो निकाल दीजिए यहां से, जीरो से जीरो कट गई, चार से कटेगा क्या? चार से कट जाएगा, चार तिया बारह होंगे, चार दूनी आठ होंगे, नौ दस दो बचेंगे, चार पंजे बीस होंगे, एक बचेगा, चार दूनी आठ, चार छिंग चौबीस हो जाएगा, खैर दो आठ पाँच तीन से भी कट जाएगा, तीन अट्ठे चौबीस होंगे, एक तीन चौक बारह, तीन दूनी छह, तो सवाल का जवाब कितना आएगा? चौरासी सौ बीस आएगा। सवाल का जवाब कितना आएगा दोस्त? चौरासी सौ बीस इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। एक बड़ा ही बेहतरीन क्वेश्चन था, स्टार मार्क बना लीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन। चलिए एक सौ बीस कैसे आया मेरे दोस्त? अगर मैं बीस परसेंट, चार परसेंट एक साल की ब्याज दर है तो पांच साल में क्या बीस परसेंट मुझे ब्याज देना होगा? सौ परसेंट अपने आप में मूलधन होता है, बीस परसेंट ब्याज हो गया तो मिश्रधन एक सौ बीस परसेंट हो गया होगा, और उसने मिश्रधन इतना दिया है। क्या? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह को एक बार पढ़िए बच्चा, सीआई का क्वेश्चन है, फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल।
चलिए बताइए बच्चे फटाफट आंसर। दस हजार पांच सौ रुपए की एक राशि चक्रवृद्धि ब्याज दर से दो वर्षों में सत्रह हजार सात सौ पैंतालीस हो जाती। कितने की राशि है दोस्त? दस हजार पांच सौ रुपए की एक राशि है, कितनी हो जाती है दो वर्ष में? दो वर्ष में कितनी हो जाती है? तो आप कहेंगे सत्रह हजार सात सौ पैंतालीस हो जाती है। ठीक है, तो बच्चे अगर मैं आपसे पूछूं, उसने कहा है कि ब्याज दर क्या होगी, तो जब भी आप लोगों से ब्याज दर पूछी जाए तो आप दोनों का रेशो निकाल लेना, दोनों का रेशो निकाल लेना और बच्चे उसका वर्गमूल निकाल देना, क्योंकि क्वेश्चन दो साल का है। तो रेशो कितना आएगा, काटा पीटी मचाइए, पांच तिया पंद्रह होंगे, दो बचेंगे, पांच पंजे पच्चीस होंगे, दो बचेंगे, पांच चौक बीस होंगे, चार बचेंगे, पांच नाम पैंतालीस होंगे, और पांच दूनी दस, पांच एकम पांच जीरो हो जाएगा। अगर मैं बात करूं बच्चे सात से, सात पंजे सात से कट जाएगा, सात पंजे पैंतीस, जीरो सात सत्ते उनचास, और सात से काटूंगा तो तीन सौ बार कट जाएगा। ठीक है, तीन से काटा तीन एकम तीन, एक दो बचेगा बच्चे, तीन छिंग अठारह, दो बचेगा तीन नाम सत्ताईस, और तीन से काटा सौ बार कट गया। अगर क्वेश्चन दो साल का है तो वर्गमूल निकाल दीजिए, यानी सौ का वर्गमूल दस होगा और एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल जो है वो तेरह हो जाएगा। ऐसे ही तो करेंगे। अगर मैं आपसे पूछूं ब्याज कितना लगा तो आप कहेंगे तीन रुपए ब्याज लगा। कितने रुपए पर लगा? दस रुपए पर लगा, तो सौ पर कितना हो जाएगा? तो आपका जवाब होगा ब्याज की जो दर होगी वो तीस परसेंट वार्षिक होगी। क्या हो जाएगी बच्चे? ब्याज की जो दर होगी वो तीस परसेंट वार्षिक हो जाएगी। ठीक है, आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौदह आप लोगों के सामने है, फटाफट से बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर चौदह बच्चे बीस नंबर का है ये मैथ। तीन साल का हो तो रेशो निकाल के घनमूल निकाल देना, तीन साल का क्वेश्चन हो तो रेशो निकाल के घनमूल निकाल देना, बस हो गया क्वेश्चन। जल्दी से बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। देखिए, एक मिश्रण में दूध तथा पानी का अनुपात जो है वो चार तीन आप लोगों को दिया हुआ है। दूध तथा पानी यानी मिल्क तथा वाटर का जो रेशो दिया हुआ है वो चार तीन दिया हुआ है। यदि इसमें चार लीटर पानी मिलाया जाए तो अनुपात जो है वो एक एक हो जाता है। मेरे दोस्त, अगर पानी मिलाया है तो दूध के साथ छेड़खानी नहीं होनी चाहिए, तो दूध की मात्रा को बराबर करने के लिए यहां चार की गुणा, यहां चार की गुणा। मेरे हिसाब से दूध बराबर हो चुका है। अगर मैं पूछूं मेरे हिसाब से पानी कितना मिला तो पहले तीन था, अब चार है, क्या एक लीटर पानी मिला है? उसने कहा है चार लीटर पानी मिलाने पे ऐसा होता है, तो क्या एक की वैल्यू जो है वो चार के बराबर आ जाएगी? उसने कहा है तो शुरुआती मिश्रण में दूध की मात्रा कितनी थी, यानी वो चार पार्ट की आपसे वैल्यू पूछना रहा है। अगर एक बराबर चार होगा तो चार बराबर कितना हो जाएगा, तो चार की गुणा चार में करेंगे तो सोलह लीटर का मिश्रण रहा होगा।
क्या हो जाएगा दोस्त? 16 लीटर का मिश्रण रहा होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने पंद्रहवां क्वेश्चन है बच्चे, फटाफट मुझे बताइए, समय तथा कार्य का क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन को तो आप बेहिसाब करके मारते हैं, बेहिसाब। बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही। और एक बात मैं बताऊं, ज्यादा दिन तो है नहीं पेपर में, आप लोग देखोगे ना तो पेपर आप लोगों को ऐसा ही देखने को मिलेगा, हंड्रेड परसेंट ऐसा ही देखने को मिलेगा, पेपर में वेरिएशन नहीं आएगा बिल्कुल। पेपर हार्ड आ ही नहीं सकता अगर एक घंटे का पेपर है। मेंसुरेशन के क्वेश्चन जो है वो लास्ट में, तो बच्चे आप लोग ये छोड़ दीजिए कि ये आसान पेपर है, ठीक है, मजा आ जाएगा, लेकिन टाइम को आप लोगों को मेंटेन करना होगा। अगर टाइम आप लोगों ने ज्यादा खर्च कर दिया तो दोस्त यही पेपर जो है, अगर देखो हम लोगों को चारों चीज करनी है, प्रेशर, एग्जाम का प्रेशर बहुत बड़ी चीज होती है, यही क्वेश्चन दोस्त मुश्किल लग रहे होते हैं एग्जाम में, ठीक है। देखिए एक्स किसी कार्य को अकेला पंद्रह दिन में कर सकता है, एक्स किसी कार्य को अकेला पंद्रह दिन में कर सकता है, वाई उसी कार्य को अकेला तीस दिन में कर सकता है, एक्स वाई तथा जेड बच्चे अगर तीनों लोग मिल जाते हैं तो उस कार्य को कितने दिन में करते हैं? नौ दिन में कर सकते हैं। बच्चा इन तीनों से कटने वाली संख्या बस मुझे बता दो कितनी। तो आप कहेंगे जी तीनों से कटने वाली संख्या तो पूरी दुनिया जानती है, बच्चा बच्चा जानता है कि नब्बे होगा। नब्बे काम पंद्रह दिन में तो एक दिन में छह काम, नब्बे काम तीस दिन में तो एक दिन में तीन काम, नब्बे काम नौ दिन में तो एक दिन में दस काम हो जाए, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं कि इस एक्स ने एक दिन में कितना काम किया है तो आप कहेंगे छह, इस वाई ने एक दिन में काम कितना किया है तो आप कहेंगे तीन। दोनों मिलके नौ काम कर चुके हैं, लेकिन काम जो हुआ है वो दस हुआ है, यानी जेड जो करता होगा वो एक काम करता होगा, तभी तो तीनों को जोड़ के मेरे दोस्त दस आएगा। बहुत बढ़िया। अगर उसने, मैं पूछूं क्या पूछा है, जेड उस कार्य को कितने दिन में खत्म करेगा, तो नब्बे कार्य हमें करना है। जेड एक दिन में एक कार्य करता है तो नब्बे कार्य कितने दिन में कर देगा, तो सवाल का जवाब होगा बच्चे नब्बे दिन में कर देगा। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, फिर से समय तथा कार्य का वेटेज तो रहने वाला है, दो क्वेश्चन तो आप लोगों को देखने को मिलने वाले हैं। फटाफट बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। और मैं आज का पेपर ना, अभी नवीन सर ही मुझसे पूछ रहे थे, सर पेपर कैसा लाए हो? मैं बोला जी पेपर आज बिल्कुल ठीक लाया हूँ। तो उन्होंने कहा कि पेपर क्या ऐसा है कि आपके इस पेपर से पेपर में क्वेश्चन फंस जाएं शुरू की ही तीन शिफ्टों में? तो मैंने कहा कि ज्यादा बड़ी बात तो कहता नहीं हूं, लेकिन पिछला एनालिसिस करने के बाद मैं इतनी जरूर आपसे कह सकता हूं कि पांच से छह क्वेश्चन मुझे ऐसे लग रहे हैं कि बस वैल्यू ही चेंज होंगी, लैंग्वेज वही देखने को मिलने वाली।
मतलब आप यकीन करिए बहुत सारी चीजों को देखने के बाद ये पेपर आप लोगों के सामने आता और आप लोगों को अगर आसान लग रहा है तो ये बहुत अच्छी बात है, पॉजिटिव रहिएगा, पॉजिटिव सोचने की जरूरत है। यही आसान पेपर बच्चे आपको एग्जाम हॉल में लगना चाहिए। इसी एग्जाम हॉल में इसी पेपर को आपको चंद मिनटों में करना है, यानी 20-22 मिनटों में पूरा पेपर उधेड़ डालना है, तब है बच्चे मजा बात का। ठीक है, ए बी और सी की क्षमताओं का अनुपात आप लोगों को दिया हुआ है। ए बी और सी की क्षमताओं का अनुपात जो है वो आप लोगों को दिया हुआ है। कार्य क्षमता का अनुपात आप लोगों को दिया हुआ है। एक साथ काम करने पर वे तीनों उस काम को 25 दिन में पूरा कर लेते। भाई एक साथ काम करेंगे तो एक दिन में कितना काम कर देंगे, 5 और 4 9 और 3 12 काम करते हैं एक दिन में। तो 25 दिन में काम खत्म होता है तो 25 दिन में उन्होंने कितना काम किया होगा, यानी टोटल काम जो हो चुका है वो 300 काम हो चुका है। ठीक है बच्चे, उसने कहा है ए और सी दोनों मिलकर 35% काम को कितने दिन में पूरा करेंगे। देखना बच्चे, अगर इसका 35% काम निकालना है तो सबसे पहले टोटल काम का 35% काम निकाल दो। क्या वो 105 काम करने की बात कर रहा है? 105 काम ए और सी से कराना है, तो ए और सी से ए एक दिन में 4 काम, बी एक दिन में 3 काम, तो दोनों मिलके एक दिन में 7 काम करेंगे। यानी कि बच्चे पूरा काम जो है वो 15 दिन में खत्म हो जाएगा। जितना काम उसने बोला है, अगर मैं उस काम की बात करता हूं तो वो पूरा काम जो है वो 15 दिन में खत्म हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 17। इस क्वेश्चन को करने वाले को वास्तव में उचित इनाम दिया जाए और उचित इनाम सिलेक्शन लेने के बाद टी शर्ट की एक टी शर्ट Rojgar with Ankit की तरफ से होगी और एक टी शर्ट जो है वो मेरी तरफ से पहनाई जाएगी, है ना। वो ऐसा भी हो सकता है कि Rojgar with Ankit वाली टी शर्ट ही मैं पहना दूं, ठीक है, लेकिन सबसे पहले जिसका आंसर आएगा वास्तव में उसे कुछ ना कुछ मिलेगा, चाहे वो वर्चुअल मिले चाहे वो फिजिकली मिले, वो डिपेंड बाद पे करता है, पर जरूर कुछ ना कुछ मिलेगा, उसे शाबाशी भी मिल सकती है। जल्दी से बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। 218 कह रहे हैं, 218 कह रहे हैं मेरे दोस्त, 214 भी कह रहे हैं। गलत वालों से इनाम ले भी सकता हूं, और अगर सही वालों को इनाम दे सकता हूं तो गलत वालों से इनाम ले भी सकता हूं। देखो, मोहन 12 किलोमीटर प्रति घंटा, 18 किलोमीटर प्रति घंटा, 24 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तीन समान दूरियों को तय करता है। बच्चे आप लोगों के बीच से ही बहुत सारे लोग गलत आंसर दे रहे हैं, तो ये आसान कैसे हो सकता है?
अगर आसान लग रहे हैं तो तैयारी आप लोगों की अच्छी है। यदि उसे इसमें कुल तेरह घंटे लगते हैं तो उसके द्वारा तय की गई दूरी कितनी है वो आपसे ये पूछना है। तो बच्चे अगर और चाल की बात करूं, अगर मैं चा, अगर मैं दूरी की बात करता हूं तो दूरी क्या होती है? जब अलग अलग चाल से दूरी तय की जा रही हो तो दूरी का जो फॉर्मूला होता है वो औसत चाल गुणा समय होता है। औसत चाल गुणा समय होता है। तो औसत चाल आप लोग निकालनी जानते हो? औसत चाल आप लोग निकालनी जानते हो बच्चे? इन तीनों से कटने वाली संख्या मान लो बारह अट्ठारह चौबीस का एलसीएम बहत्तर होता है। तो आपने कहा कि बहत्तर किलोमीटर बहत्तर किलोमीटर तीन जगह दूरी बांट लो, तीन जगह दूरी बांट लो बच्चे। पहली दूरी बारह किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तय की गई है, दूसरी बहत्तर किलोमीटर की दूरी जो है वो अट्ठारह किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तय की गई है, और तीसरी बहत्तर किलोमीटर की दूरी जो है वो चौबीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तय की गई है। क्या तीनों से कटने वाली संख्या मान ली, समान दूरी बोला है इसलिए मैंने ये बराबर ले ली है। बच्चे औसत चाल कैसे निकालेंगे? औसत चाल का फॉर्मूला कुल दूरी, कुल दूरी तीनों को जोड़ेंगे तो दो दो चार छह आ जाएगा, सात तिया इक्कीस आ जाएगा। कुल दूरी बटे कुल समय होता है। बहत्तर बटे बारह छह घंटे हो जाएगा, बहत्तर बटे अठारह चार घंटे हो जाएगा और बहत्तर बटे चौबीस तीन आ जाएगा। क्या ये औसत चाल निकल के आ जाएगी? और अगर औसत चाल की गुणा कुल समय में कर देंगे तो कुल समय कितना दिया हुआ है? तेरह दिया हुआ है। छह और चार दस और तीन तेरह से तेरह कट जाएगा, तो क्या टोटल जो दूरी है वो 216 किलोमीटर आ जाएगी? आएगी या नहीं आएगी? तो आपका जवाब होगा जी आ तो जाएगी। तो 216 is the correct answer, option number A is the correct answer. भैया जी टी शर्ट, हाँ <laughs> उन लोगों को टी शर्ट है, लेकिन जिन्होंने गलत आंसर दिया है वो टी शर्ट लेके आएंगे, है ना। वही टी शर्ट मैं उन लोगों को दे दूंगा जिन्होंने सही आंसर दिया। मानते हो या नहीं? चलिए क्वेश्चन नंबर 18 हम लोगों के सामने है। फटाफट मुझे बताइए, एक ट्रेन का क्वेश्चन है, आसान सा क्वेश्चन है, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। फटाफट से बच्चे बताएंगे क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। दोस्त ज्यादा दिन दूर नहीं है, 10 तारीख में मेरे ख्याल से आज 7 तारीख हो चुकी है, लगभग 72 घंटे का समय बचा होगा। नौ आठ तारीख 24 घंटे, 9 तारीख 48 घंटे, हाँ लगभग लगभग 72 घंटे का समय बचा हुआ है। पेपर का लेवल यही देखने को, अब भरोसा तो करो, इससे ऊपर भी मिलेगा तो सब कुछ कराया हुआ, लेकिन मैं दावे के साथ कह सकता हूं एक घंटे के पेपर में वो इससे ऊपर पेपर नहीं उठाए।
चलिए बहत्तर बच्चे अपनी तरफ से दूरी मानी गई है। 342 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी चौवन किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से दौड़ रही है। यह रेलगाड़ी 438 मीटर लंबे पुल को पार करने में दोस्त कितना समय लेगी? तो समय आप लोगों से पूछा है, समय बराबर दूरी होता है और दूरी में बच्चा दोनों चीजों की लंबाई जुड़ जाएगी। ये 342 मीटर लंबी ट्रेन है और कितने मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को, 438 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को कितने की गति से पार करती है, चौवन की गति से। अगर ये मीटर में है तो बच्चा ये भी मीटर पर सेकंड में होना चाहिए। पांच बटे अट्ठारह से आपको गुणा करना होगा। अठारह तिया कितना हो जाएगा, चौवन हो जाएगा। आठ और दो दस को जीरो हासिल एक, चार तीन सात और एक आठ हो जाएगा, सात सौ अस्सी हो जाएगा। सात सौ अस्सी बटे पंद्रह, पंद्रह पंजे पिछहत्तर होते हैं, पंद्रह दूनी तीस, यानी बावन सेकंड आ जाएगा। वो उस प्लेटफॉर्म को कितनी देर में पार करेगी, बावन सेकंड में वो उसे पार कर देगी। अब वो क्वेश्चन आप लोगों के सामने आने वाले हैं जिससे हम लोग डर के भागते हैं, जिससे हम लोग वास्तव में डर के भागते हैं। और डर के भागेगा जो बच्चे हार गया, जिसने हार मान ली वो बच्चा फिर तो उसका मामला बेकार, हार नहीं माननी। क्वेश्चन नंबर 19 मेंसुरेशन 2D का क्वेश्चन है। ये रहा आयताकार मैदान का क्वेश्चन। फटाफट मुझे बताइए इसका जवाब क्या होगा। इसका जवाब आप लोग मुझे बता दो। वास्तव में, वास्तव में आप लोगों का सम्मान किया जाएगा जब आप टी शर्ट लेने आओ। इस क्वेश्चन के जवाब देने वाले का वास्तव में बहुत बेहतरीन सम्मान किया जाएगा, है ना। देखिए, एक आयताकार मैदान की चौड़ाई जो है वो इसकी लंबाई की दो तिहाई है। दोस्त यहीं देखिए, यहां से देखिए मेरे दोस्त मेरे साथी, लंबाई की दो तिहाई है, चौड़ाई जो है मैदान की चौड़ाई इसकी लंबाई की दो तिहाई है। दोस्त मैं इसकी लंबाई को अगर थ्री ए मान लूं तो इसका दो तिहाई निकालूंगा तो क्या ये टू ए आ जाएगा? है ये थ्री ए कैसे मान लिया? तो मुझे दो तिहाई निकालना है तो लंबाई ऐसी कोई संख्या मान लो जो तीन से कटती हो, तो तीन से कटने वाली सबसे छोटी ही लंबाई क्यों ना मान लो। तो मैंने दोस्त लंबाई को थ्री ए मान लिया तो चौड़ाई जो हो जाएगी वो बच्चे टू ए हो जाएगी। अब उसने कहा है क्षेत्रफल जो है, क्षेत्रफल होता क्या है, लंबाई और चौड़ाई का गुणनफल ही क्षेत्रफल होता है। क्षेत्रफल उतने उसने दिया कितना है, आठ सौ चौसठ दिया। तो छह से काटा पिट्टी करेंगे, छह एकम छह, दो बचेंगे, छह चौक चौबीस, छह चौक चौबीस। ए स्क्वायर की वैल्यू एक सौ चवालीस है तो उधर वर्गमूल कर देंगे तो क्या ए की वैल्यू बारह निकल के आ जाएगी। अगर ए की वैल्यू बारह आ चुकी है तो ये वाली साइड जो है वो छत्तीस आ जाएगी और ये वाली साइड जो है वो चौबीस आ जाएगी। अब उसने कहा क्या है, उसने कहा है भाई साहब पंद्रह रुपए प्रति मीटर के हिसाब से इसके चारों ओर बाड़ लगाने में कितना खर्चा आएगा। बाड़ लगाना है दोस्त, बाड़ लगाना है तो बाड़ यहां लगाना होगा, यानी इसका परिमाप निकालना होगा। परिमाप होता है टू एल प्लस बी, छत्तीस और चौबीस को जोड़ेंगे तो मेरे दोस्त साठ आएगा, यानी एक सौ बीस मीटर में हमें बाड़ लगाना है और एक मीटर का खर्चा पंद्रह है तो एक सौ बीस मीटर का खर्चा कितना हो जाएगा? तो आप कहेंगे भैया अट्ठारह सौ रुपए तैयार कर लो, उस मैदान के चारों तरफ जो है वो बाड़ लग जाए। बात समझ में आ गई? सोलह सौ वाला कौन सा भैया? सोलह सौ वाला बिल्कुल गलत जवाब है, अट्ठारह सौ इस क्वेश्चन का जवाब हो जाए। ठीक है, चलिए हाँ, क्वेश्चन नंबर बीस, इस क्वेश्चन का जवाब बताओगे? इस क्वेश्चन का जवाब आप बताओगे या मैं बताऊं? थ्री डी का क्वेश्चन है। <laughs> थ्री डी का क्वेश्चन है दोस्त, फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। एक बेलन के आधार की त्रिज्या दोस्त आर जो दिया हुआ है वो चौदह सेंटीमीटर आप लोगों को दिया हुआ है। इसका आयतन, आयतन क्या होता है? पाई आर स्क्वायर एच होता है, वो कितना दिया हुआ है? इकसठ सौ साठ दिया हुआ है। आपसे इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछा है तो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है? टू पाई आर एच होता है। बच्चे क्वेश्चन को आसान बना दूं, कह दो आसान बना दो, जादू दिखा दो, जादू देखो। ये हम लोगों से पूछा है टू पाई आर एच की वैल्यू पूछी है ना, तो अगर मुझे इस पाई आर एच की वैल्यू मिल जाए तो काम बन सकता है, तो आप कहेंगे बन तो सकता है। तो अगर मैं इसको ऐसे लिख दूं पाई गुणा आर गुणा आर गुणा एच, तो आपको कोई दिक्कत? तो आप कहेंगे जी इसमें क्या दिक्कत होगी, नहीं दिक्कत, तो क्वेश्चन सॉल्व हो गया। बच्चे इस आर इधर गुणा में है, इस आर को इधर भाग में ले जाओ। इस आर की वैल्यू जो है वो चौदह आप लोगों को दी हुई है, चौदह चौका छप्पन हो जाएगा, चौदह चौका छप्पन हो जाएगा। क्या पाई आर एच की वैल्यू जो है वो चार सौ चालीस हो जाएगी, और चार सौ चालीस की गुणा दो में करोगे तो क्या आठ सौ अस्सी जवाब दे दोगे? देख लिया जादू, देख लिया दोस्त जादू, तो सवाल का जवाब जो होगा वो आठ सौ अस्सी। क्या रहा आप लोगों का स्कोर? क्या रहा आप लोगों का स्कोर बच्चे? पहली शिफ्ट वालों दस तारीख पहली शिफ्ट वालों, यही आपका मैथ का स्कोर रहने वाला है। दस तारीख पहली शिफ्ट वाले जो हैं बच्चे, यही उनका स्कोर रहने वाला है। सत्रह अट्ठारह उन्नीस बढ़ेंगे, सत्रह अट्ठारह उन्नीस वालों के एक एक दो दो क्वेश्चन बढ़ेंगे, है ना। बहुत बढ़िया। तो बच्चे आ, कल मेरी तरफ से तो ये प्रैक्टिस सेट नहीं होगा, कल मैं नहीं ले पाऊंगा, कल अंकित सर मैथ का प्रैक्टिस सेट लेंगे। तो मेरी तरफ से दस तारीख में जिनका भी एग्जाम है उनको बहुत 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 सारा बेस्ट ऑफ लक। बच्चे घबराना नहीं है बिल्कुल, पेपर जो है वो शानदार तरीके से करके आना है, पेशेंस रखना है और याद रखना मैथ में अगर बीस क्वेश्चन हैं तो वो जरूर एक दो क्वेश्चन ऐसे डालेगा जो थोड़े से कैलकुलेटिव होंगे।
तो वहाँ आप लोगों को यह शो नहीं करना है कि यार मैंने मैथ पे डेली पांच पांच छह छह घंटे दिए थे तो मेरा मैथ का अगर एक भी क्वेश्चन छूटा तो मेरी भरी पंचायत में बेइज्जती हो जाएगी। बेइज्जती नहीं होगी मेरे दोस्त, सिलेक्शन हो जाएगा तो भरी पंचायत में तारीफ होगी। और सिलेक्शन लेने के लिए उन क्वेश्चंस को शुरुआत में स्किप करके चलना होगा जो बच्चे आप लोगों के, आप लोगों को कैलकुलेटिव लगते हैं। पहली बार में वो क्वेश्चन आप लोगों को करने होंगे जो एकदम से जिनका आंसर आ रहा है। और आप यकीन मानिए अगर आप उन क्वेश्चंस को सेलेक्ट करने लगे जिनके एक एक दो दो स्टेप में आंसर आ रहे हैं तो 20 में से 13-14 क्वेश्चन ऐसे मिल जाएंगे जिनके एक एक दो दो स्टेप में आंसर आ रहे होंगे, दो या मैक्सिमम तीन स्टेप में आंसर आ रहे होंगे। ठीक है, तो थोड़ा सा बस ध्यान देने की जरूरत है, बहुत आराम से पेपर करिएगा। मेरी तरफ से बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं, बहुत बहुत सारा ऑल द बेस्ट। और सिलेक्शन के लिए आप लोगों का इंतजार है, टी शर्ट आपका वेट कर रही है बच्चे। ऑल द बेस्ट, धन्यवाद।